आज का एपिसोड अभी तक का इस सीरीज का सबसे बेस्ट और मेरा फेवरेट एपिसोड है। हमने Numerology को एकदम डिटेल में सीखा है और हमने अपना करंट ईयर और अपना फ्यूचर निकालना सीखा है Numerology का यूज करके। बहुत सारी चीजें मैं रिलेट कर पा रहा था, जो जो मुझे बताया गया मैं अपने नंबर पे देख रहा था और मेरे पे सेट कर रही थी। तो अगर वीडियो देखते देखते आपको भी लगता है यार भाई ये चीज तो मेरे से भी रिलेट कर रही है, तो नीचे कमेंट के अंदर जरूर बताना। और अभी तक हमने Vastu कवर कर लिया है, Astrology कवर कर लिया है, अब हम Numerology की तरफ जा रहे हैं। आप कौन सी साइंस के बारे में जानना चाहते हो, किस कैटेगरी के एक्सपर्ट को लाएं? अगर आप चाहो तो हमारा WhatsApp Channel भी ज्वाइन कर सकते हो। जब भी कोई ऑफलाइन इवेंट होगा इस टाइप का तो हम आपको इन्वाइट करेंगे और आप डायरेक्टली गेस्ट से अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। वैसे अगर कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में छोड़ देना, अगली बार कोई गेस्ट अगर रिपीट होते हैं तो उनसे वाले क्वेश्चन हम पूछ लेंगे। तो चलो मिलते हैं हमारे गेस्ट से।
इंसान खत्म कब होता है? जब उसकी उम्मीद खत्म हो जाती है। ये चार चीजें मिला के आपकी किस्मत बनाएंगी, Destiny बनाएंगी। गर्भ संस्कार, दूसरा परिवार, तीसरा एजुकेशन और चौथा action. There are two C's in relationship. एक होती है कंपैटिबिलिटी और दूसरी होती है कमिटमेंट। अगर मेरी माँ मुझे बोल दे कि बेटा हो जाएगा, मेरी बीवी मुझे बोल दे कि यू कैन डू इट, तो मैं पहाड़ भी चढ़ जाऊंगा। आज अगर आप अगले पाँच दस मिनट के लिए इस बात को सुनो तो आप अपनी लाइफ के डिसीजंस खुद से ले सकते हो। तो समय को समय दो, समय आपका खुद बलवान होगा। Hi guys, this is Rishabh Grover, आपका अपना न्यूमरोलॉजिस्ट। मेरी सिर्फ कोशिश ये है कि आप तक सही जानकारी सही समय पे पहुंचे ताकि आप खुद से अपनी लाइफ को सिंपल बना सकें।
ठीक है, तो मुझे थोड़ा सा Numerology के बारे में बताओ, Numerology है क्या और इसके पीछे का साइंस या लॉजिक क्या है?
देखिए, हम सबकी एक डेट ऑफ बर्थ है और नौ ग्रह हैं, नौ नंबर्स हैं। अगर मैं बात करता हूँ जीरो की और उसको अगर हम काउंट ना करें as a number, because zero के बाद हर चीज़ इनफाइनाइट है, काउंटिंग कहीं तक भी जा सकती है। तो let's say there are prime nine numbers. जितने भी लोग हैं उनकी डेट ऑफ बर्थ इसी कैटेगरी में आती है, एक से लेकर नौ तक के बीच में आती है। तो जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो बताती है आपकी ह्यूमन बिहेवियर के बारे में कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी वीकनेस क्या है, मैं किस समय पे कैसा सोचूंगा, जो मेरा एक्शन होगा वो सही होगा या गलत होगा, व्हाट शुड आई डू. तो it's just basically your own guide कि हम अपनी स्ट्रेंथ के हिसाब से अपनी लाइफ में डिसीजंस ले पाएं। That is the simple meaning of numerology.
ठीक है, तो थोड़ा समझाओ कैसे मेरे को पता लगेगा मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी वीकनेस क्या है?
चलो इसको समझने के लिए पहले एक बार समझते हैं कि नंबर्स का मीनिंग क्या है। और जो ह्यूमन लाइफ साइकिल है ना, वो बिल्कुल नंबर्स की तरह ही है। जैसे नंबर वन, टेन, नाइनटीन, ट्वेंटी एट, ये सभी नंबर एक नंबर पे ऐड होते हैं। तो इस डेट पे जो भी लोग जन्मे होंगे वो बिल्कुल एक छोटे बच्चे की तरह होते हैं, इन्फेंट की तरह होते हैं। उन्हें अट्रैक्शन चाहिए, उन्हें जो चीज़ चाहिए वो चाहिए। इसलिए हम देखते हैं कि मैक्सिमम जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो नंबर वन के होते हैं, क्योंकि जिद ही है जो आपको ज़िंदगी में आगे लेके जाती है। But number one at the same time they are bad at expression also. अब एक छोटा बच्चा है, उसको अपनी बात कहना नहीं आता, वो क्या करेगा, या एक्शंस करके बुलाएगा या रोके बुलाएगा। So number one they are bad in expression, अपनी बात को अच्छे से कह नहीं पाते, जिसकी वजह से लाइफ में ब्रेकअप्स भी हो जाते हैं यूजुअली। लेकिन they definitely get a lot of attention in life. इसके बाद जब आप आगे बढ़ोगे नंबर दो, तो घर में नंबर दो किसका होता है? बड़े बच्चे का। ठीक है, पहले नंबर वन छोटा बच्चा, अब नंबर टू जो है वो बड़ा बच्चा। अब बड़े बच्चे की क्या आदत हो जाती है? हर चीज़ सैक्रिफाइस करने की।
कि हर चीज़ छोटे को दे दो, ठीक है, सबका देखभाल करना। तो जो नंबर दो के लोग होते हैं वो बड़ी बहन जैसे भी होते हैं और माँ जैसे भी होते हैं। जब माँ नहीं होती आसपास में तो बड़ा बच्चा कैसे अपने छोटे भाई बहन का ख्याल करता है। तो number two is caring, loving, they are generous. वो चाहते हैं कि हमारे घर में हमेशा खुशी का माहौल रहे, सब अच्छे से रहे। But at the same time what number two is doing is कि वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो सेल्फ लव की कमी देखी जाती है जो लोग टू, इलेवन, ट्वेंटी या ट्वेंटी नाइन को बॉर्न होते हैं। तो अब तीन नंबर क्या हो गया, वही जो बच्चे थे अब वो प्ले स्कूल में चले गए, राइट। अब प्ले स्कूल में क्या है, क्रिएटिविटी, आर्ट, डांस, म्यूजिक। तो तीन, बारह, इक्कीस और तीस की जो डेट ऑफ बर्थ है, अब इन्हें बोलने का भी शौक है क्योंकि नया नया बोलना सीखे हैं तो बातें बनाने का शौक होता है। नंबर थ्री इज गॉसिप करने में सबसे आगे होते हैं, क्रिएटिविटी का शौक होता है। इसलिए अब देखते हैं बहुत सारे ऐसे आर्टिस्ट हैं जो तीन, बारह, इक्कीस से तीस को जन्मे होते हैं, राइट। बातें करने का शौक है। अब थोड़े से और बच्चा बड़ा हो गया, अब आगे नंबर चार, तो जिनकी डेट ऑफ बर्थ है four, thirteen, twenty two, thirty one, they become more responsible. क्यों? क्योंकि अब स्कूल में चले गए, अब होमवर्क मिलना शुरू हो गया, अब टाइम पे स्कूल पहुंचना है, बैग को ऑर्गेनाइज करना है। तो four, thirteen, twenty two, thirty one, they are organising peoples, right. अब ये चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं, डिसिप्लिन के साथ चल रहे हैं, काम टाइम पे कर रहे हैं। All they want is appreciation. अब जब आप होमवर्क करके जाते हो तो आपको क्या चाहिए होता है? अप्रिसिएशन चाहिए होती है। टीचर या तो एक फाइव स्टार बना दे या स्माइली बना दे, वी आर सॉर्टेड. पर इनको यही लगता है कि ज़िंदगी में हम सब कुछ कर रहे हैं बट हमें अप्रिसिएशन नहीं मिल रही। तो four, thirteen, twenty two, thirty one, इनको लैक ऑफ अप्रिसिएशन फील होती है लाइफ में। अब पाँच नंबर, अब बच्चा चला गया कॉलेज में, अब कैसा हो गया, फ्रीडम लविंग, खुल के जीने लग गया, मस्त हो गया लाइफ में। तो पाँच, चौदह, तेईस, five, fourteen, twenty three, now they have become fun loving person. अब इनको लाइफ में कुछ बड़ा करना है, ठीक है, और इनके पास क्या है कि फियरलेसनेस है। अब कॉलेज में जब हम होते हैं बहुत लंबी लंबी बातें सोच लेते हैं कि अरे हम तो ये कर लेंगे, और देखिए होता उसी के साथ है जिसका विश्वास होता है। तो five, fourteen, twenty three believe in themselves कि हम कर सकते हैं, इसलिए वो ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। बट फाइव, फोर्टीन, ट्वेंटी थ्री को यूजुअली जंक खाने की आदत हो जाती है, ठीक है। अब कॉलेज जा रहे हैं, रास्ते में जो मिला वो खा लिया, तो जंक खाने की आदत हो जाती है। तो अगर फाइव, फोर्टीन, ट्वेंटी थ्री अपनी हेल्थ पे फोकस करें तो ये लाइफ में बहुत तरक्की करते हैं, because Mercury is the fastest revolving planet in the solar system. Mercury जो है पाँच नंबर को गवर्न करता है। तो स्पीड कब बढ़ती है? जब आपका वेट कम होता है। तो अगर स्पीड में आगे लाइफ में जाना है तो पाँच नंबर को अपनी हेल्थ पे जरूर ध्यान देना चाहिए। छः नंबर की बारी आ गई, तो सिक्स, फिफ्टीन, ट्वेंटी फोर जिनकी बर्थ डेट है, अब ये वो लोग हो गए जिनकी शादी की उम्र हो गई है, तो they will become more responsible, family oriented हो जाएंगे, घर इनको अच्छा चाहिए होगा, गाड़ी इनको अच्छी चाहिए होगी। देखिए हम शादी कब करते हैं? जब घर और गाड़ी अच्छी होती है तो, राइट। अगर फीमेल्स हैं तो लुक्स को लेके बहुत कॉन्शियस हो जाती हैं, और मेल्स हैं तो दे आर वेरी कॉन्शियस कि मेरे को अपनी फैमिली के लिए प्रोवाइड करना है सब कुछ। So six, fifteen, twenty four is the number which assumes a lot of responsibility on themselves.
कि मुझे सबके लिए करना है। पर at the same time adolescence होती है तो सेक्सुअल एनर्जी भी ज़्यादा होती है, right. So 6 15 24 is also engaged more in these activities. अब उसके बाद आ जाती है मिड लाइफ, 7 16 25, number 7 is equal to mid life. क्या हो गया, अब हमारा ध्यान जो है अध्यात्म की तरफ जा रहा है, स्पिरिचुअलिज्म की तरफ जा रहा है, because we have seen everything, struggle कर दिया लाइफ में। अब हम सोच रहे हैं कि क्या हम अलग कर सकते हैं, हमें सेटिस्फैक्शन कैसे मिलेगी। तो 7 16 25 is a number which is very intuitive as well. इनको अक्सर उन चीज़ों का आभास हो जाता है कि मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ गलत है, कुछ ना कुछ सही है, और वो चीज़ हो जाएगी। 7 16 25 is also a number which is intellectual, ठीक है, क्योंकि ज़िंदगी का थोड़ा तजुर्बा उनको हो चुका है। मिड लाइफ में आते आते हमें पता चल जाता है कि पीछे क्या हो सकता है। तो 7 16 25 जो है बहुत अच्छे एडवाइजर्स भी होते हैं, बहुत अच्छे एडवाइस भी देते हैं। And 7 16 25 is also number जो समझना आसान नहीं है। इनको अकेला रहना, इनको अपने आप पे रहना पसंद होता है, they like their own company. तो अगर 7 16 25 किसी की लाइफ में है, अगर वो उनका मूड अच्छा नहीं है, उनको थोड़ा सा स्पेस दे दीजिए, मी टाइम दे दीजिए, दे विल फील गुड, ठीक है। But at the same time जब मिड लाइफ क्राइसिस हो रही होती है तब क्या इंसान चाहता है कि कोई आके हमारा हालचाल पूछ ले, राइट, कि कैसा कर रहे हो। तो 7 16 25 से अगर कोई आके इतना भी पूछ ले कि आप कैसा कर रहे हैं, हाउ यू फीलिंग, तो वो बड़े रिलैक्स हो जाते हैं कि हाँ, there is someone that really wants us. तो अनवांटेड की जो फीलिंग है वो लाइफ से चली जाती है। अब मिड लाइफ के बाद नंबर आता है ओल्ड एज का, ठीक है, या मैं कहता हूँ एक्सपीरियंस्ड एज का। तो 8 17 26 जिनकी डेट ऑफ बर्थ है, ये लोग जो है ज़िंदगी का तजुर्बा लेके इस धरती पर आए हैं। तो आप देखो कि 8 17 26 के जो लोग हैं अपनी उम्र से ज़्यादा मेच्योर बात करते हैं, और जो 8 17 26 के लोग कहते हैं उस बात को सुनना ज़रूर चाहिए। उस बात को चाहे नोट कर लो, आज समझ नहीं आ रही वो बात, लेकिन फ्यूचर में वो बात ज़रूर समझ आएगी कि जो ये इंसान कह रहा है वो बात में दम ज़रूर है। तो इट्स लाइक जैसे हमारे बुजुर्ग कहते रहते हैं, हम उनकी बात नहीं सुनते हैं, नहीं समझते हैं, right. But 8 17 26 is like बुजुर्ग, तो जो बात बोले उसको एक बार समझने की कोशिश करो, सुनो ना सुनो आपकी मर्जी है, बट समझने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। 8 17 26 also has a lot of times good financial advice for you, चाहे अपने लिए ना हो लेकिन आपके लिए ज़रूर होगी, ठीक है। अब ओल्ड एज में आते आते क्या होता है, हमारा खाता खुद का तो खाली हो जाता है क्योंकि हम ज़्यादातर पैसा अपने बच्चों को दे देते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम उनको पता है कि हमने पैसा जोड़ा कैसे है। So 8 17 26 can give you good financial advice as well. अब आता है नंबर 9 18 27 का। अब क्या होता है मोक्ष का नंबर। अब ह्यूमन लाइफ साइकिल कंप्लीट हो रही है, जन्म से लेके अंत तक का सफर आ रहा है। तो 9 18 27 एक ऐसा नंबर है जिसमें सबकी खूबियां भी हैं, सबकी खामियां भी हैं। That is why 9 18 27 is very spiritual. इनको अपने कर्मों का बहुत ध्यान होना चाहिए। अब law of karma applies to everyone, but इनके लिए ज़्यादा अप्लाई करता है बिकॉज एक होता है कि अनजाने में की हुई गलती, एक होती है जान के की हुई गलती। 9 18 27 is more awakened number, इसको पास्ट लाइफ का भी नंबर कहते हैं।
कि जो आप अपने कर्म पूरे करने आए हैं। तो नाइन एटीन ट्वेंटी सेवन किसी की डेट ऑफ बर्थ है तो उनको बहुत ध्यान देना चाहिए कि मैं किसी के साथ गलत ना करूं, क्योंकि अगर ये किसी के साथ गलत करेंगे तो इनके साथ इंस्टेंट गलत होगा, और अच्छा करेंगे तब भी सही होने में टाइम लगेगा, but if they keep on doing good things so eventually वो मल्टीफोल्ड होके इनकी लाइफ में इंपैक्ट जरूर लेके आएगा and they will have a peaceful life.
Ideally मतलब आपका ये कहना नाइन नंबर्स के लिए रिजल्ट्स थोड़े स्लो आते हैं।
Result slow आते हैं बट आते ज़रूर हैं, provided they keep on doing the good work. तो निराश नहीं होना है। तो एक से लेकर नौ तक का भी आपने सफ़र समझा, ठीक है, कि ह्यूमन माइंड हमारा कैसे काम करता है।
हम्म। हम्म। अब आपने इसमें सब में प्लैनेट्स की बात करी, तो अभी नाइन प्लैनेट्स की बात करी गई, नवग्रह हमारे में भी होते हैं जो हम पूजा करते हैं, नंबर भी नाइन है।
हम्म।
पर जब मुझे पता लगा इस चीज़ के अंदर मैं घुसा तो मुझे पता लगा ये नाइन प्लैनेट्स वो नाइन प्लैनेट्स नहीं है जो हम पढ़ रहे हैं, मतलब जो प्लानिटेरियम वाला नाइन प्लैनेट है, my my very educated mother just was nine planet, तो ये ऑर्डर ये नहीं है, इसका ऑर्डर अलग है।
जी।
सबसे पहला शायद सन है, उसके बाद में मून है।
जी।
तो ये ये किस ऑर्डर में डिसाइड करे गए, क्या लॉजिक है इसके पीछे का?
अब देखिए, ये जो डिसाइड किए गए, this is again based on the characteristics. अब सन को हमने कहा नंबर वन सन है, लीडर है, राइट। नंबर टू को कहा हमने मून है। अब मून को देखते हैं हम कैसा एहसास होता है, शीतलता का, पीस, राइट। जब माँ से बात करते हैं तो कैसा एहसास होता है, सेम। तो टू नंबर जो है वो क्वालिटीज़ को देखा गया ह्यूमन बीइंग की क्या, क्या क्वालिटीज़ हैं, उसके साथ कहा कि हाँ this resonates with the qualities of moon. अब ऐसे ही तीन नंबर जो है they like big cars, big fancy things. तीन नंबर को बड़ी चीज़ें लाइफ में पसंद है, ठीक है, बड़ी गाड़ी होनी चाहिए, बड़ा घर होना चाहिए, बड़ा पैसा होना चाहिए। जुपिटर की अपीयरेंस कैसी है, शाइनी, ब्लिंगी अपीयरेंस और बड़ी अपीयरेंस है, तो वहाँ से कोरिलेट हुआ, राइट। पांच नंबर मरकरी, बुध, fastest revolving planet on the solar system, तो हर चीज़ जल्दी चाहिए, फास्ट। विराट कोहली नंबर फाइव, तेज भागता है। तो ऐसे ही जो based on the human characteristics we studied the characteristics of planet and date of birth को प्लैनेट के साथ लिंक किया गया।
और अगर मैं रिलेशनशिप की बात करके चलूँ, यही नंबर वाले, जैसे वन नंबर वाला है, उसकी किसके साथ पटती है, किसके साथ नहीं पटती है, किसके साथ रहना चाहिए, किसके साथ नहीं रहना चाहिए।
ठीक है, ये बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग सवाल है। देखो आज के टाइम पे मैं कहता हूँ कि there are two C's in relationship. एक होती है कंपैटिबिलिटी और दूसरी होती है कमिटमेंट। आज की डेट में ना जो सेकंड सी है कमिटमेंट, वो मिसिंग है। किसी को रिश्ते को निभाने के लिए कंपैटिबिलिटी एक एस्पेक्ट है, बट उसके अलावा कमिटमेंट भी होनी चाहिए। किसके साथ हमारी अच्छी निभेगी नहीं निभेगी, ये एक अलग सब्जेक्ट है। हमारी लाइफ जो है हमारे कंट्रोल में कैसे आ सकती है, या हम अपना फ्यूचर कैसे प्लान कर सकते हैं बेस्ड ऑन द प्रेजेंट, इसको समझना ज़्यादा ज़रूरी है। अब जैसे आपके क्वेश्चंस हो सकते हैं कि मेरे को जॉब चेंज करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, बिजनेस मुझे ग्रो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, स्टार्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, बेबी प्लान करूँ नहीं करूँ, शादी करूँ नहीं करूँ, करंट रिलेशनशिप में है ब्रेकअप करूँ कि नहीं करूँ, right. These are all the questions that surround today's youth. इन सब क्वेश्चंस को समझने के लिए ऐसा नहीं है कि you need to run from pillar to post in search of answers, कि हम कभी किसी ऐप पे जा रहे हैं, कभी कहीं जा रहे हैं कि शायद हमें कोई सही ज्ञान दे दे। आज अगर आप अगले पाँच दस मिनट के लिए इस बात को सुनो तो आप अपनी लाइफ के डिसीजंस खुद से ले सकते हो and you don't need anyone for that. समझना क्या है वापस से कि जो नौ नंबर है वो हमारी लाइफ पे कैसे इंपैक्ट करते हैं। अभी आपने समझा कि जो हमारी डेट ऑफ बर्थ है, मूलांक है, उसके बेसिस पे हमारी नेचर कैसे होती है। अब हम समझ रहे हैं कि हमारा खुद का टाइम कैसा है, what we do today will make us successful in the future. अब मैं चाहूंगा कि आप अपनी डेट, मंथ और करंट ईयर, जिस ईयर में आप हैं, उसको ऐड करो, ठीक है। अगर आप कोई डेट ऑफ बर्थ बोलो जैसे,
मैं अपनी बोलता हूँ twenty third May nineteen ninety one
ठीक है, अब नाइनटीन नाइनटी वन को छोड़ देते हैं, सिर्फ डेट और मंथ को लेते हैं। तो ट्वेंटी थ्री मई, तो पाँच, तेईस और पाँच
मई दस हो गया।
दस हो गया। दस में ये वाला साल कौन सा है?
कि आप तेईस और पाँच करेंगे या टू प्लस थ्री फाइव करेंगे? और
टू प्लस थ्री तो फाइव हो ही गया,
ठीक है, और five plus five ten,
five और फाइव टेन हो गया। तो अभी आपने डेट को सिंप्लीफाई कर लिया, मंथ को सिंप्लीफाई कर लिया और करंट ईयर को आपने ऐड कर लिया,
करंट ईयर को ऐड कर लिया दो हज़ार तेईस, तो two zero two three seven आ गया,
सेवन आ गया। तो डेट क्या थी?
फाइव,
फाइव, ट्वेंटी थ्री का फाइव आ गया।
हाँ, मंथ था फाइव, टेन,
मंथ क्या था? फाइव, तो फाइव और फाइव टेन। अब ईयर कौन सा था?
ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री,
टोटल कितना आ रहा था? सेवन। तो अब पाँच और पाँच और सात को जोड़ा तो कितना नंबर बन गया?
सेवनटीन,
आठ नंबर बन गया। एक और सात आठ हो गया।
आठ।
अब आठ नंबर का क्या मीनिंग है हम आगे बात करेंगे। ऐसे किसी का नंबर टोटल एक पे आता है, दो पे आता है, तीन पे, चार पे, पाँच पे, छः पे, सात पे, आठ पे, नौ पे, उन लोगों को क्या करना चाहिए वो समझते हैं। अब किसी का डेट, मंथ और करंट ईयर, ठीक है, जिस भी साल में आप ये वीडियो देख रहे हो, आज से पांच साल बाद देखोगे तो वो पाला ईयर ऐड करना, ठीक है, जिस ईयर के बारे में आप जानना चाहते हो। तो डेट, मंथ और करंट ईयर ऐड करो तो आपको मिलेगा आपका ये वाला जो साल का मेरा नंबर है वो कौन सा है। तो जिनका एक नंबर पे आता है, एक नंबर क्या है? सन का है। तो अब लेकिन सन जो है स्टेशनरी है, तो उनको ऐसा लगता है कि सब चीज़ें लाइफ में रुकी हुई हैं, मैं आगे बढ़ना तो चाह रहा हूँ पर बढ़ नहीं पा रहा हूँ। अटेंशन बहुत मिल रही है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत सारी हैं, but they are wanting a lot of appreciation, वो नहीं मिल रहा है। क्यों? Because sun is only a giver, धरती को देता है, लेता तो कुछ नहीं है। तो इस समय पे एक नंबर पे मैक्सिमम देखा जाता है कि लोगों को एंग्जाइटी या डिप्रेशन की प्रॉब्लम होती है, क्योंकि एक तो चीज़ें रुकी हुई हैं, एक एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, दूसरा हर चीज़ दे ही जा रहे हैं, तो there is a limit to how much can we give. जो अपने पास है, जितनी शक्ति है उतनी तो दे सकते हैं, तो they start to feel hollow within. तो ऐसे अगर किसी का समय एक नंबर का चल रहा है डेट, मंथ और करंट ईयर जो को जोड़ के एक नंबर का चल रहा है तो they should practice self love. ठीक है, अपना ध्यान खुद से रखें, मसाजेस पे जाएं, शॉपिंग पे जाएं, अपने लिए टाइम निकालें, cut down on the responsibilities कि there is only so much that I can do, इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकता। तो ना बोलना सीखना होगा अगर एक नंबर का समय है तो। यूजुअली ऐसे समय पे हम हनी ट्रैप में फंस जाते हैं कि प्रमोशन बहुत नियर है, अगर मैं और एफर्ट डालूं तो ये जल्दी मिल जाएगा मुझे। एक नंबर का समय है, प्रमोशन मिलेगा, सन को कोई मना नहीं कर सकता, यू नीड टू रिलैक्स। अब वैसे ही किसी का डेट, मंथ और ईयर का टोटल अगर दो है तो अब क्या है, अब your current year is governed by moon. आपको क्या करना चाहिए, टेक थिंग्स ईजी। कोई नया रिश्ते शुरुआत करनी है, शादी करनी है, बहुत अच्छा समय है। किसी रिश्ते में है, उस रिश्ते को आगे बढ़ाना है, बहुत अच्छा समय है। और दो नंबर क्या है, अगर कुछ सीखना चाहते हैं, अब माँ क्या है, नई नई चीज़ें सीखती है, रेसिपी सीखती है बच्चों के लिए बनाने के लिए, कुछ सीखना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय है सीखने के लिए।
मतलब अगर कोई कोर्स ज्वाइन करना चाहता हो,
करना चाहते हैं, you want to learn a new skill, आप करियर को नई डायरेक्शन देना चाहते हैं, इसके बारे में सोच सकते हैं। साइड बिजनेस शुरू करना चाहते हैं without quitting your job, number two का फेज बहुत अच्छा है। अब नंबर तीन, राइट, नंबर तीन is governed by Jupiter. Date को जोड़ा, मंथ को जोड़ा, करंट ईयर को जोड़ा, और अगर टोटल तीन आता है तो अब कैसा फेज है आपके लिए? अब it's a phase of communication. आपके अंदर टैलेंट है, आप जीनियस हो, भी आपको पता, दुनिया को नहीं पता, तो उस टैलेंट का क्या फायदा। तो तीन नंबर का अगर फेज आ गया है तो विजिबिलिटी पे काम करो, बाहर निकलो, लोगों से मिलो, सेमिनार्स में जाओ। तीन नंबर है, रिश्तों में प्रॉब्लम आ रही है तो अपनी लैंग्वेज पे कंट्रोल करो। हो सकता है कि आप गलत समय पे गलत बात बोल रहे हो, आपका बोलने का तरीका ठीक नहीं है, सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट करो। तो तीन नंबर का जब फेज आया तो आपने अपनी भाषा को संभालना है, उसको यूज करना है रिश्ते जोड़ने में, ना कि तोड़ने में।
मतलब तीन नंबर जब होगा तो हमारी जबान ज़्यादा चलेगी, दो नंबर जब होगा तब हम इमोशनल थोड़े से ज़्यादा हो, मन ज़्यादा चलेगा,
जबान ज़्यादा चलेगी तो मन ज़्यादा चलेगा, एक नंबर है तो दिमाग ज़्यादा चलेगा।
दिमाग ज़्यादा चलेगा।
अब तीन नंबर आपने कहा कि अपनी ज़ुबान को कंट्रोल किया। तीन नंबर बहुत अच्छा समय है उन लोगों के लिए जो स्टॉक मार्केट में जाना चाहते हैं या कोशिश कर रहे हैं इस चीज़ को सीखने की, तो they can really work well, क्योंकि Jupiter is also about facts, logic, intellectual number है। तो सीखना चाहते हैं या कुछ कर रहे हैं स्टॉक मार्केट में तो ज़रूर इसमें अच्छा कर सकते हैं। अब अगला नंबर आ जाता है चार का। अब ये जो फेज़ है ये मोस्ट लोगों को डराने वाला नंबर है और हमने लोगों को डरा दिया है कि ये जो नंबर है राहु का है, बट डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। राहु ही एक ऐसा प्लैनेट है जिसका भगवान के पास भी कोई जवाब नहीं था। अगर हम स्टोरी को सुनते हैं तो जब अमृत मंथन हुआ था तो एक तरफ देवता थे, एक तरफ असुर थे।
तो जब अमृत निकला तो देवताओं ने लाइन बना ली कि हम अमृत पियेंगे। सिर्फ एक ही असुर था जिसने चांस लिया कि नहीं मैं भी जाके लाइन में लगूंगा, और उन्होंने अमृत पी लिया। तो जब विष्णु जी को इस बात का पता चला, उन्होंने सुदर्शन चक्र से वध कर दिया, तो सर हो गया राहु, बॉडी हो गई धड़ हो गया केतु। जब राहु से पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया, अब तुमने अमृत पी लिया, अब तुम ना मर सकते हो ना कुछ है, तो उन्होंने क्या पूछा आगे से, क्या जवाब दिया कि मैंने ऐसा क्या गलत किया। अमृत मंथन आपने दोनों से करवाया, देवताओं ने एक तरफ से, असुर ने एक तरफ से, अमृत खाली देवताओं का क्यों? तो ये बात का कोई जवाब था नहीं। तो ऐसे ही जो नंबर फोर के लोग हैं वो बहुत एनालिटिकल होते हैं, ठीक है, तर्क देते हैं। तो वापस से अगर डेट, मंथ और ईयर का टोटल चार पे आता है तो हो सकता है कि आप ओवर थिंकिंग के फेज में चले जाएं, कि राहु ने ओवर थिंक किया ना, ओवर थिंकिंग के फेज में चले गए। अब आप प्लान तो कर रहे हैं लेकिन प्लान एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, तो फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है चार नंबर के फेज में। बहुत सारे ऐसे लाइफ इवेंट्स हैं जो चार नंबर पे होते हैं। प्रिंसेस डायना का कार एक्सीडेंट हुआ, डेट का जो डेट थी चार की थी। जो संत निरंकारी बाबा थे उनका कार एक्सीडेंट कनाडा में हुआ, तेरह तारीख थी, चार की डेट थी। ऐसे ही साइरस मिस्त्री का भी रिसेंट एक्सीडेंट हुआ, चार तारीख की डेट थी। तो अगर आपका साल चार नंबर का चल रहा है, डेट, मंथ और ईयर का टोटल चार है, तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि गाड़ी आराम से चलाओ, फोन यूज मत करो, because phone is distraction. Don't drink and drive, loud music चला के गाड़ी मत चलाओ। तो जो भी चीज़ आपके फोकस को भंग कर रही है वो सब चीज़ें आपको लाइफ में अवॉइड करनी चाहिए when you are going through a number of phase of four. Alcohol consumption कम कर दो, बिकॉज क्या कर रहा है, आपका फोकस डिफ्यूज कर रहा है। चार नंबर तभी कहते हैं कि आप सुबह जल्दी उठो। चार नंबर इज व्हाट शैडो. अगर शैडो को किल करना हो तो आप क्या कर सकते हो, लाइट को बढ़ा दो, शैडो छोटी हो जाएगी। तो अगर आपने चार नंबर में सुबह जल्दी उठना शुरू कर दिया, सन की फ्रीक्वेंसी लेनी शुरू कर दी, तो डेफिनेटली जो एंग्जाइटी, फ्रस्ट्रेशन चार नंबर में आपको हो रही है, लैक ऑफ फोकस आप फील कर रहे हो, मैक्सिमम बच्चे चार नंबर के फेज में टॉपर्स होते हैं पर रिजल्ट नहीं आता है। तो क्या कर सकते हैं वो, सिंपल, सुबह की फ्रीक्वेंसी को एंजॉय करो लाइफ में, ओपन पार्क में जाओ, टाइम स्पेंड करो, करो, रिजल्ट आएगा। और एडिक्शन से दूर रहो, जिस भी फॉर्म की एडिक्शन है, चाहे वो सेक्स है, फोन है, अल्कोहल है, गैम्बलिंग है, इनसे दूर रहो, क्योंकि ये आपको अपनी तरफ खींचेंगे। चार नंबर का फेज है तो, तो डेट, मंथ, ईयर चार पे आता है, तो इन चीज़ों का ध्यान करना है। अब वही फेज आ गया पांच का, अपॉर्चुनिटीज, फाइव इज मर्करी, तो बंद गाड़ी को धक्का लग जाएगा। ऋषि सुनक ट्वेल्थ में की डेट ऑफ बर्थ है और लास्ट ईयर 2022 में यूके के इलेक्शन हार गए, फिर भी इट वाज माई प्रेडिक्शन कि वो पीएम बनेंगे। जोड़ो एक बार ट्वेल्थ में, क्योंकि लोगों को समझ आएगा।
हाँ, ट्वेल्थ में आठ आ गया,
आठ आ गया और 2022 का
दो हज़ार बाईस का छः आ गया,
छः आ गया, आठ और छः को जोड़ो चौदह, एक और चार, तो जो बंदा इलेक्शन हार गया वो भी जीत गया, पीएम बन गया।
चौदह, पाँच,
विराट कोहली इस साल में अच्छा खेल रहे हैं, वर्ल्ड कप में बार बार सेंचुरीज आ रही हैं, तो पाँच नवंबर को जोड़ो, पाँच नवंबर की डेट ऑफ बर्थ है विराट कोहली की, और इस साल को जोड़ो, जोड़ो पाँच नवंबर और सात को जोड़ो,
आज का ईयर हो गया दो हज़ार तेईस।
तो जिस इंसान की पिछले साल में चार नंबर का जब फेज था, कैप्टनसी चली गई, आरसीबी से बाहर हो गए, और मतलब कैप्टनसी चली गई आरसीबी की, इंडिया की कैप्टनसी चली गई, उन्होंने खुद छोड़ दी। उसी इंसान ने वापस पाँच नंबर में आके कम बैक किया, सेंचुरी बनी सारी वापस से आके, पाँच नंबर अपॉर्चुनिटीज लेके आता है। तो जिंदगी में अगर चार नंबर चल रहा है, इस वीडियो को सुन रहे हो तो निराश मत हो, पाँच नंबर आने वाला अगले साल में, तैयारी करो, ठीक है, तैयारी करो। आज तैयारी करोगे, अगला साल मौका लेके आ रहा है। इन लोगों के लिए हुआ है तो आपके लिए भी होगा। जो इलेक्शन हार गया, जिसने कैप्टनसी हार दी, उन लोगों ने कम बैक किया, तो आप भी करोगे। अब छह नंबर का समय है, तो छह नंबर में अब खुद पे काबू करो, क्योंकि छह नंबर क्या होता है, आप ये सोचो आदमी है, शादी हो चुकी है, अब घर में खर्चे बढ़ गए हैं, अब जेब में पैसे हैं नहीं, किसको बताऊं, बीवी को बताऊं तो वो परेशान, माँ को बताऊं तो वो परेशान। तो छह नंबर है तो आपको अपने खर्चे संभाल के चलना चाहिए, ठीक है। But at the same time spend more time with females in the house. आदमी को करेज कहाँ से आती है? फीमेल से आती है। अगर मेरी माँ मुझे बोल दे कि बेटा हो जाएगा, मेरी बीवी मुझे बोल दे कि यू कैन डू इट, तो मैं पहाड़ भी चढ़ जाऊंगा। तो छः नंबर के समय में खर्चा कंट्रोल करो, जो घर की फीमेल्स है उनके साथ टाइम स्पेंड करो, उनको रिस्पेक्ट दो, आपके साथ अच्छा ही होगा। छः नंबर और क्या कहता है कि आपको अपने बिजनेस को, अगर यह नौकरी है तो उस जगह को थोड़ा सा और समय दो चीज़ों को सॉर्ट करने में। मान के चलो कि आपका इनबॉक्स पूरा फैला हुआ है, इर्रेटिक चीज़ें हैं, तो आपको गुस्सा आएगा, काम करेगा, मन करेगा काम करने का? नहीं करेगा। तो मन को खुश कैसे करना है? चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके। बिजनेस है, सामान लदा पड़ा है दुकान में, मन करेगा? नहीं करेगा। ऑर्गेनाइज करो, रिजल्ट अपने आप आएगा। अगर आपने अपना जॉब में टेबल साफ करना शुरू कर दिया, इनबॉक्स साफ करना शुरू कर दिया, बिजनेस में दुकान सजानी शुरू कर दी, तो छः नंबर पैसा लेके आएगा। क्योंकि छः नंबर जो है माँ का नंबर भी है, तो छः नंबर जो है वो शुक्र का नंबर है, लग्जरी का नंबर है, तो रिवॉर्ड देगा अगर आप साफ सफाई करोगे। हमारे घर में नवरात्रे आते हैं, दिवाली आती है, माँ ने घर आना है, साफ सफाई चालू, बाकी दिन नहीं है। Similarly same concept applies to person who is going through phase of number six. छः नंबर जो चल रहा है उसमें आप चाहो तो प्रेगनेंसी भी प्लान कर सकते हो, ठीक है, फर्टिलिटी का नंबर है। छः नंबर चल रहा है तो आपको आंखों का ध्यान देना चाहिए, because it is said that Venus is one eyed god. तो छः नंबर में आंखों में चश्मा लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर किसी को ऑलरेडी लगा हुआ है तो उसकी पावर बढ़ जाती है। तो डेट, मंथ और ईयर अगर इस पर आता है। अब आगे बढ़ो, सात नंबर आ गया साल का, ठीक है। अब सात नंबर आ गया, अब क्या हुआ, अब हर चीज से ना मन उठ रहा है, कर तो रहे हैं लेकिन किसी से मन नहीं लग रहा। सात नंबर मैंने पहले बताया था मिड लाइफ क्राइसिस का नंबर है, ठीक है। तो सात नंबर में क्या करो, अपने आप को चैलेंज करो, टेक्निकली अपने आप को एडवांस करो, कोई भी टेक्निकल चीज सीखो, उसका रिजल्ट आपको बाद में मिलेगा।
तो सात नंबर में सीखना चालू करो। हो सके तो सात नंबर के लोगों को कोई स्पिरिचुअल गुरु को फॉलो करना चाहिए। सात नंबर का जब फेज आता है तब सीधा मतलब है कि यूनिवर्स आपसे कनेक्शन बना रहा है। सात number is also of completion. Music के कितने सुर होते हैं? सात। कितने वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड? सेवन। ठीक है जी। रेनबो में कितने कलर्स हैं? सात। तो कंप्लीशन का नंबर है। तो जब सात नंबर आपका आ गया, डेट, मंथ और करंट ईयर का टोटल सात आ गया, तब कुछ सीखोगे तो उसको पूरा जरूर करोगे, कंप्लीट करोगे। ठीक है। तो सात नंबर में जो शुरू किया उसको पूरा करो, उसका रिजल्ट मिलेगा। सात नंबर में घबराहट ज़्यादा होती है, पैल्पिटेशन ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि एक मिड लाइफ क्राइसिस का जो इंसान है वो सोच रहा है कि मेरी जिम्मेदारियां पूरी होंगी कि नहीं होंगी, मैं बच्चे की शादी कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, मैं जल्दी तो नहीं मर जाऊंगा, मुझे हेल्थ इंश्योरेंस तो नहीं बढ़ानी चाहिए। तो ऐसे में आपको अपने ध्यान से जो आपकी प्लानिंग है उस पर काम करना चाहिए। Don't try to plan long term goals, सिर्फ शॉर्ट टर्म, रोज़मर्रा में क्या चीज़ करनी है उस पर ध्यान दो, क्योंकि लॉन्ग टर्म क्या होगा, एंग्जाइटी को बढ़ाएगा। किसी को पता है कल क्या होने वाला है? मुझे तो नहीं पता। आपको पता है किसी को? नहीं पता, राइट? तो सिर्फ सात नंबर में शॉर्ट टर्म चीज़ों को पूरा करो। जब आपका डेट, मंथ और करंट ईयर सात नंबर पे आता है तो पैसा अपने आप आएगा। सात नंबर पे पैसा बहुत आता है। अब आ गया आठ नंबर, जो आपने पहले कहा था। अब हम जिस प्लेनेट पे हैं उस प्लेनेट का नाम है अर्थ। यहाँ पे 365 डेज में एक सन की जो परिक्रमा है, रेवोल्यूशन है, वो पूरी होती है। सैटर्न को लगते हैं वही सेम डिस्टेंस कवर करने में, या डिस्टेंस ज़्यादा होगा क्योंकि एक्सेस बड़ा है, 29 ईयर्स। तो जो तीन सौ पैंसठ दिन में चीज़ होनी चाहिए वो उनतीस साल में हो रही है, तो ऐसा लगेगा जीवन रुक गया है। आठ नंबर अगर आपका आता है डेट, मंथ और करंट ईयर को, तो आपको लगेगा जैसे परेशानी ने मुझे घेर लिया चारों तरफ से। ठीक है, टेस्ट ऑफ कैरेक्टर। अभी हाल ही में हमने देखा कि इंडिया न्यूजीलैंड का मैच था, हम मैच जीते। पिछला मैच था 2019 में, तब हम मैच जीतने वाले थे लेकिन हार गए, और किसी एक ऐसे इंसान का रनआउट हुआ जो अपनी रनिंग के लिए फेमस था। कौन था वो? धोनी। तो एक बार फिर से कैलकुलेट करते हैं, धोनी का बर्थडे है सेवन जुलाई का, करो सात जुलाई धोनी को और 2019 को, उस साल में वर्ल्ड कप था ना 2019 में, हाँ करो ऐड करो, एट आया, एट आया। तो जो इंसान भागता सबसे तेज था वो उसकी स्पीड धीरे हो गई, वो 2019 में आउट हो गया। उसके बाद उन्होंने इंडिया की जर्सी नहीं पहनी, दोबारा आए कभी मैच खेलने के लिए। आठ नंबर ऐसी चीज आपसे छीन लेता है कि आपके अंदर खालीपन आ जाता है। टेरर अटैक्स मुंबई का कब हुआ था? छब्बीस को। भुज का अर्थक्वेक कब आया था? छब्बीस जनवरी, रिपब्लिक डे परेड थी, हाथी बच्चे जा रहे थे। सुनामी कब आई? छब्बीस तारीख को आई। तो कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो ज़िंदगी में हमें पीछे कर देती हैं, इसलिए सैटर्न को बुरा फेज माना जाता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। It's not a bad phase. ये क्या चाहता है आपको? ये बस ये चाहता है कि आप ठहर के चीज़ों को समझे। कभी कभी क्या होता है, जब चीज़ें ठीक चल रही होती है ना, हम खुद को भगवान समझ लेते हैं। तो ये कहता नहीं भगवान तुम नहीं हो, भगवान मैं हूँ, मैं बताता हूँ कौन भगवान है। तो लाइफ में चीज़ें स्लो हो जाती हैं, right. So when you are in number eight, date, month और करंट ईयर आठ नंबर पे आ रहा है तो ठहर जाओ, स्लो हो जाओ, ज़्यादा एक्सपेरिमेंट मत करो। Don't try for marriage, don't try for pregnancy, don't try for new business, don't try for new job. जहां पर हो उन चीज़ों को समेटो, संभालो। कुछ गलत हो रहा है तो फ्रस्ट्रेशन में आके कि नहीं मेरे को स्टॉक मार्केट में नुकसान कैसे हो सकता है, डबल की बेट लगाओ, ठहर जाओ। Only patience is the answer. समय को समय दो, समय आपका खुद बलवान होगा। अगर हम सब में इतनी शक्ति होती कि हम अपना समय खुद कंट्रोल कर लेते तो नहीं कर सकते। हम क्या कर सकते हैं, Numerology क्यों हेल्प करती है कि आप अपनी सोच को कंट्रोल कर सकते हो सिर्फ। आज अगर बच गए तो कल फिर जिंदा हो जाएंगे, लेकिन अगर आज ही मर गए तो कल कैसे जिंदा होंगे। तो when in the phase of number eight, learn to survive. बचो, बाइक है तेज मत चलाओ, गाड़ी है तेज मत चलाओ। मैक्सिमम एक्सीडेंट सैटरडे के दिन होते हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये डेटा है, वेब पे है, गूगल पे सर्च करोगे on what days maximum accidents happen, वो कहेंगे सैटरडे को चार से आठ बजे के बीच में। वो क्यों हो रहा है? इंसान की थिंकिंग क्लाउड हो रही है, जजमेंट क्लाउड हो रही है, तो हम गलतियां कर रहे हैं। एक्सीडेंट कैसे होते हैं? अपनी गलती से, दूसरे की गलती से। किसी की तो जजमेंट खराब हुई जो एक्सीडेंट हुआ, या नेचुरल कैलामिटी हो गई जिसका किसी के पास कोई जवाब नहीं है। आठ नंबर जो फेस चलता है तो जिंदगी में थोड़ा सा पीछे होते हैं, लेकिन शेर क्या करता है, एक स्टेप पीछे लेता है आगे बढ़ने के लिए। तो अगर आप एक स्टेप पीछे हो गए तो ये मत सोचो कि जिंदगी में हम हार गए, आप शेर हो। नौ नंबर का फेज आ गया, आप कम बैक करोगे। धोनी वापस आया, आईपीएल जीता कि नहीं जीता? जीता। तो कम बैक का मौका मिलता है। जैसे चार का कहा मैंने रुको, पांच नंबर आएगा, ऋषि सुनक का आया, विराट कोहली का आया, वैसे ही धोनी का भी आया, आईपीएल आके वापस जीता। तो थोड़ा सा ठहर जाओ, नौ नंबर आएगा तो अब आपको अधूरे सपने पूरे करने का मौका मिलेगा। अगर किसी की डेट, मंथ और करंट ईयर नंबर नाइन पे आती है तो जो मन कहता है वो करो, मन के जो सपने हैं उसको पूरा करो। मन कहता है घूमने जाना, घूमो। नौ नंबर में स्पेंड, गॉड विल सेंड, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। आपको नहीं पता कि मैं जो बचा रहा हूँ कल को होऊंगा कि नहीं होऊंगा, उधार लेके नहीं, कर्जा लेके नहीं, पर अगर आपका बजट अलाउ करता है तो नौ नंबर में ट्रैवल जरूर करो। इतना पर्सपेक्टिव मिलेगा आपको लाइफ में। जैसे अगला साल आपका नौ है, घूमो, इतना पर्सपेक्टिव मिलेगा, इतनी क्लैरिटी मिलेगी, मन को इतनी खुशी होगी नई जगह को देख के, नए लोगों को मिलके, कि आप कहोगे नहीं मैं वापस कम बैक करूंगा। क्योंकि जो निराशा मन में आ गई थी वो कैसे निकलेगी? चेंज ऑफ लोकेशन से निकलेगी। अब आपने समझ आया कि एक से लेकर नौ तक हो तो कब जॉब चेंज करनी चाहिए, कब शादी करनी चाहिए, कब प्रेगनेंसी करनी चाहिए, कब बिजनेस करना चाहिए और कैसे कम बैक करना है और कब हमें एक कदम पीछे लेना है।
अभी इसमें एक सवाल निकल के आया, जैसे हमको कुछ भी प्लान करना है, आपने डेट तो बता दी, प्रेगनेंसी की बात करके चले, हमारे पास है नौ महीने, आइडियली नौ महीने नहीं, आप कुछ टाइम ट्राई भी करते हो, तो मान के चलते हैं आपने आठवें नंबर पे ट्राई किया, सातवें नंबर पे ट्राई किया, अब वो प्रेगनेंसी आठवें नंबर पे आ रही है, ऐसा भी हो सकता है, तो इसको कैसे प्लान करना है?
देखो, अब कुछ चीज़ें होती हैं जो नेचुरली हो जाती हैं।
ठीक है। अब प्रेगनेंसीज नेचुरली भी होती हैं, एक्सीडेंटली भी होती हैं, प्लान्ड भी होती हैं। अब हो गई तो अब ध्यान ज़्यादा रखो, अब अगर अवेयर हो तो अपना बेड रेस्ट ज़्यादा करो, काम छोड़ दो, डॉक्टर के साथ कांस्टेंट टच में रहो, जो अपनी दवाइयाँ हैं उनको पूरा करो। अगर आपकी वाइफ का आठ नंबर है या आपका आठ नंबर है तो रिड्यूस योर स्ट्रेस लेवल्स। हो सकता है कि आपके आसपास की चीज़ें ऐसे होने लग जाए कि आपका स्ट्रेस बढ़ जाए, जिस वजह से बेबी भी इम्पैक्ट हो जाए। तो वो कैसे कंट्रोल करना है उन चीज़ों को, उसमें ज़्यादा प्यार की ज़रूरत होती है, ज़्यादा सहयोग की ज़रूरत होती है। वैसे अगर आपको पता है कि अगला नंबर मेरा दो का है तो एक नंबर की एंड के टूवर्ड्स प्लान करना शुरू कर दो तीन चार महीने पहले। अगर छः नंबर का है तो पाँचवें नंबर पे प्लान करना शुरू कर दो कुछ समय पहले, तो दैट इज़ गुड.
मतलब प्रीवियस नंबर के लास्ट में प्लान करना शुरू करना।
ताकि आपके पास बारह महीने का समय है जो वो नंबर चल रहा है, ताकि आप अच्छे से प्लान कर सकते हो। बट उसके अलावा भी हो गई है, let's say everything is not planned, हो गई है तो फिर नंबर्स के हिसाब से ध्यान रखो। मान के चलो प्रेगनेंसी तीन नंबर में है तो प्यार से बात करो, ठीक है। चार नंबर में है तो थोड़ा सा रिलैक्स रहो, माइंड को शांत करो। आठ नंबर में है तो आसपास की चीज़ों को अपने मन पे ज़्यादा हावी मत होने दो, प्यार रखो, ठीक है।
नौ नंबर पे है,
नौ नंबर पे है तो कोशिश करो कि हम रोज़ कुछ नया एक्सपीरियंस कर रहे हैं घर में बैठ के, कुछ नयापन लाइफ में लेके आ रहे हैं।
एक नंबर,
एक नंबर पर है, अगर मान के चलो नौ नंबर में प्रेग्नेंट हुए और एक नंबर पे है, तो कोशिश करो कि मानसिक तनाव ना हो, मदर को ज़्यादा अकेला ना छोड़ा जाए। एक नंबर क्या था, अकेलेपन का भी था, सूर्य सबसे दूर है तो ज़्यादा माँ को अकेला ना छोड़ा जाए।
तो बेसिकली फादर और मदर दोनों का नंबर देखेंगे हमें आप,
दोनों का नंबर देखेंगे कि दोनों का नंबर।
ठीक है। अब दूसरी चीज़ आती है धोखे का नंबर, मतलब रिलेशनशिप में या फिर फाइनेंशियल बिजनेस कहीं पे भी धोखे का नंबर क्या है, कब मेरे को कॉशियस हो जाना है यार।
जब मैंने आपको कहा कि चार और आठ नंबर है या आने वाला है, तब अगर मेरा उधार का बिजनेस है तो मैं उधार मार्केट से पहले रिड्यूस कर लूँ, कंट्रोल कर लूँ कि मुझे कभी भी कोई धोखा देके भाग सकता है।
हाँ हाँ ठीक,
इस तरीके से आप अपने आप को प्लान करोगे। पाँच नंबर है तो मैं उधार दे सकता हूँ, मुझे पता है मैं ग्रो कर रहा हूँ तो मैं उधार दे सकता हूँ कि the more you put the more you reap, ठीक है। जितना बोओगे उतना खाओगे। बट चार और आठ नंबर है तो थोड़ा सा हाथ खींच लो। आठ नंबर जब आया तो पैसों की तंगी होती है। अब ऐसे में इंसान क्या करता है, लोन की तरफ भागता है। लोन ले लिया, पहले पैसों की तंगी थी, अब ब्याज और बढ़ गया सर पे। तो चार और आठ में लोन मत लो, जितना है उससे काम चला लो। सोना है तो बेच दो, गिरवी मत रखो, ठीक है। अपनी लाइबिलिटीज को कम रखो, क्योंकि हो सकता है कि आपने जो लोन इस समय पे लिया उसको चुकाना मुश्किल हो जाए आपके लिए। या अगर आपका राहु और शनि का टाइम चल रहा है, अब इसको एक वर्ड कह दूंगा मैं, दशा चल रही है या साढ़े सात ही चल रही है, तो बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं। मैक्सिमम पिटाई उसी की होती है जिसके ऊपर कर्जा होता है, क्योंकि पता नहीं चलता महीना कहाँ चला गया, वापस ई एम आई की डेट आ गई। So the first thing you should do when things are not working in your favor is reduce your liabilities. अब इंसान क्या होता है, चार और आठ कैसे मन को घेरता है, मैं कैसे छोटी गाड़ी में चल लूँगा, मैं कैसे छोटे घर में रह लूँगा, मैं कैसे बाहर खाना ना खाऊं। आप खा लो, पिटाई आपकी हो रही है।
ठीक है, इस तरीके से।
अब जैसे आपने नंबर बता दिया, मान के चलते हैं ये जो साल है मेरा आठ नंबर का है, तो अब इस साल के अंदर भी फेजेस हो गए या मोर ओवर पूरा साल ही जैसा रहेगा?
अब देखो फेजेस तो रोज़ बदलते हैं, ठीक है, रोज़ नंबर डेट चेंज हो रही है, तो इतना ध्यान किसी को रखने की जरूरत नहीं है।
ठीक है,
Don't be superstitious, don't be a micro planner कि आज एक नंबर तो आज मैं यही करूंगा। नो, आपने मतलब समझ लिया कि मेरा मोटा मोटा मतलब क्या है, मुझे अपने दायरे में रहना है। तो Numerology आपको आपका दायरा सेट करने में हेल्प करती है। चलो रेमेडीज की बात कर लेते हैं हम, ठीक है।
हाँ ठीक।
अब आप मास्टर क्लास कर लो इसको, ठीक है।
<laughs>
तो अब क्या हुआ कि आप समझो कि अब मेरा, अब बर्थ डेट के हिसाब से बताऊं या फेस के हिसाब से बताऊं, ये बताओ
फेस के हिसाब से जैसे अभी चल रहा है। हाँ,
कि जो फेस चल रहा है उसके अंदर मुझे क्या रेमेडी करनी चाहिए। अब एक नंबर चल रहा है, स्टेशनरी फेज है, लेकिन लोग मेरे से अट्रैक्ट हो रहे हैं। डेट, मंथ और करंट ईयर को ऐड किया। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि लोग कंफ्यूज ना हो। डेट, मंथ और करंट ईयर को ऐड करा, एक नंबर आ रहा है, स्टेशनरी हो गया हूँ मैं, मुझे आगे लाइफ में बढ़ना है, बड़ा बनना है, लेकिन ये नहीं समझ आ रहा कि पॉइंट ए से पॉइंट बी कैसे जाना है। तो मैं क्या करूंगा, एक नंबर में सीक मेंटरशिप। सूर्य के ऊपर कौन हावी पड़ा था?
हनुमान जी।
हनुमान जी, ठीक है। मार्स कौन सा है जिसके पास सभी नंबर्स की ताकत है। एक नंबर के दिन अगर आप ट्यूसडे के दिन, जब आपका एक नंबर चल रहा है, ट्यूसडे के दिन you start reading any spiritual book, या ट्यूसडे के दिन you start going to any temple जहाँ पे आपको थोड़ी मोटिवेशन मिलती है। अब देखो, हम ये कह सकते हैं कि हम रिलीजियस नहीं है, पर हम ये नहीं कह सकते जब मंदिर जाते हैं या मस्जिद जाते हैं या गुरुद्वारे जाते हैं तो हमें वाइब्स फील नहीं होती हैं। जाओगे, रोंगटे आते हैं, ठीक है, पाँच मिनट अगर वहाँ पे समय बिताओगे तो गूज़बम्प्स आएंगे, कुछ ऐसी ताकत है जो अंदर से निकलेगी। जब एक नंबर का समय है तो on Tuesday specifically read any spiritual book which I call divine intervention, कि जब हम कोई किताब पढ़ते हैं, अरे यही तो मैं सोच रहा था, यही तो मेरा फेज है, यही मेरे मन की स्थिति है, इसका जवाब मेरे सामने है, तो भागवत गीता पढ़ लो, किसी गुरु की किताब पढ़ लो, या मंगलवार के दिन go to any religious place, right? This is what you have to do when you are going through phase of number one. This will give you some clarity, some perspective कि मुझे इस फेज को डील कैसे करना है।
इसमें नंबर भी बता दो आप, कौन सा नंबर हमारे लिए अच्छा है फेस, इस फेज के अंदर।
सारे नंबर अच्छे हैं, ठीक है, सब नंबर अच्छे हैं, कोई नंबर खराब नहीं होता, हर किसी की ताकत है। अभी हम कह रहे हैं कि राहु शनि को हमने इतना बदनाम करा। तेरह मई को Shri Shri Ravishankar ji, art of living, उनका भी बर्थ डेट है। तेरह मई को सनी लियोनी का भी डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। अब दोनों स्पिरिचुअल हैं, लेकिन दोनों अलग अलग पर्सनैलिटी टाइप्स हैं। तो सिर्फ नंबर डिसाइड नहीं करता कि आप कैसे होंगे, चार चीजें डिसाइड करती हैं। गर्भ संस्कार, कि जब बच्चा माँ के पेट में था तब क्या संस्कार मिले। दूसरा परिवार, कि किस इकोसिस्टम में, किस पारिवारिक माहौल में वो बच्चा पैदा हुआ। तीसरा एजुकेशन, क्या तालीम मिली, क्या शिक्षा मिली। और चौथा एक्शन, कि उस बच्चे ने अपना कर्म कैसे किया। ये चार चीजें मिला के आपकी किस्मत बनाएंगी, Destiny बनाएंगी, और कुछ नहीं बना सकता। ऐसे भी लोग हैं जो राजयोग में पैदा हुए हैं लेकिन झोपड़पट्टी में रह रहे हैं, ठीक है। और ऐसे भी लोग हैं जिनकी कुंडली बहुत अच्छी नहीं है लेकिन अपनी मेहनत से महलों में रह रहे हैं। तो ये चार चीजें जो है मिलके आपकी किस्मत बनाती हैं। तो ये चारों चीज़ें ठीक होंगी तभी हम अपने पोटेंशियल Destiny तक पहुंचेंगे। तो वापस से आते हुए कि जब समय एक नंबर का चल रहा है तो मैंने कहा आपको मेंटोरशिप की ज़रूरत है, मेंटोरशिप लीजिए। आप क्या कर सकते हैं, और आसान भाषा में इसको समझाऊं कि एक तो आप ट्यूसडे को स्पिरिचुअल किताब पढ़ी या आप किसी रिलीजियस प्लेस पे गए। दूसरा, मेंटोरशिप आपको कहाँ मिलेगी? आपके जॉब फील्ड में, आपके बॉसेस के साथ। Spend more time with them कि मुझे बताओ मुझे क्या करना चाहिए। एक नंबर ईगो में मत आओ, राइट, ईगो से बाहर आ जाओ। कैसे तरक्की होती है देखो, बताना मुझे कि एक नंबर में मैंने अपने बॉस से बात करी, मैं फंसा हुआ था, मेरे को रास्ता मिल गया।
अब एक नंबर चल रहा है किसी का और वो कुछ प्लान कर रहा है अच्छा, कि कुछ ऑस्पिशियस प्लान कर रहा है, तो उसको अभी आपने बताया एक स्पेसिफिक डे ले ले और एक स्पेसिफिक डेट ले ले, तो वो उसके लिए अच्छी है, तो वो कौन सा होगा?
हाँ। देखो, एक नंबर का फेज चल रहा है तो आप संडे के दिन कर सकते हो जिसमें आपका एक दस उन्नीस अट्ठाईस आ गया, या आप ट्यूसडे के दिन कर सकते हो नौ अट्ठाईस सत्ताईस आ गया। अब ये मुहूर्त की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये आपको मोटा मोटा क्योंकि आपने क्वेश्चन पूछा तो बता रहा हूँ कि इस दिन chances of anything happening wrong कम होते हैं क्योंकि इन नंबर्स का सपोर्ट होता है यूजुअली। बट समझना क्या जरूरी है रादर देन लकी अनलकी कि मुझे करना क्या है, ये समझ आ गया तो सब कुछ ही लकी है, ठीक है। तो एक दस उन्नीस अट्ठाईस बॉस से बात करो, मेंटोरशिप लो, रिलीजियस प्लेस पे जाओ, स्पिरिचुअल किताब पढ़ो, एक नंबर सॉर्टेड। दो नंबर का फेज है तो अब रिश्तों को आगे बढ़ाओ। किसी को लाइक करते हो तो प्रपोज कर लो, अगर रिलेशनशिप में हो तो शादी की प्लानिंग कर लो, प्रेगनेंसी ट्राई कर रहे हो तो वो प्लान कर लो। दो नंबर का फेज है। दो नंबर का फेज है, कुछ नया करना चाहते हो, बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, वो कर लो। हर चीज में सफलता मिलने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। बट दो नंबर में सक्सेसफुल कैसे होना है, इसमें कोशिश करो कि फीमेल्स की मदद करो। कैसे करना है? सिंपल। दो नंबर को एक्टिवेट कैसे करना है लाइफ में? रास्ते में कोई महिला जा रही है, उनकी हेल्प कर दी। कोई आंटी देखी बुजुर्ग सी है, कुछ भारी सामान उठा के जा रही है, उनकी हेल्प कर दी। घर में माँ के पैर दबा दिए, बीवी के साथ कुछ वक्त बिता लिया, बेटी के साथ खेल लिए। अब फेमिनिन एनर्जी जो है वो क्या करती है, इट काम्स यू डाउन. अब मून के साथ पानी में ग्रेविटेशनल पुल होता है, हाई टाइड लो टाइड। तो ऐसे ही दो नंबर में ना हम एकदम से हमारा मूड स्विंग होता है, आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, आज तो कुछ बड़ा करूंगा, अगले दिन हवा खत्म, ठीक है। जब मून की शेप कम हुई अब नहीं हो रहा। तो ऐसे में आपको कांस्टेंट मोटिवेशन चाहिए। मोटिवेशन आएगा by spending some time with female members. और दूसरा मोटिवेशन कैसे आएगा? थ्रू प्लानिंग। तो दो नंबर में अपने प्लान से डिविएट नहीं करना है, अपने मन की नहीं सुननी है, ठीक है, अपनी कलम की सुननी है। जो चीज़ पेपर पे लिख दी कि इस दिन होनी चाहिए वो होनी चाहिए, अगर सफलता चाहिए दो नंबर में तो। तीन नंबर पे आ जाओ। अब समय चल रहा है, एक तो मैंने कहा कि आपको बोलना है और सही बोलना है।
बोल रहा है।
रिश्ते खराब हो रहे हैं तो आपकी वाणी की वजह से हो रहे हैं, उसको ठीक करो। इसके अलावा तीन नंबर, विजिबिलिटी पे काम करो, लोगों के सामने आओ निकल के, ठीक है। जॉब में हो तो एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लो, अगर बिजनेस में हो तो मार्केटिंग कैंपेन प्लान कर लो, सेल प्लान कर लो, प्रमोशनल इवेंट कर लो, अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, ठीक है, इजी टू डू। तो आपने कैसे अपने नंबर को समझ के अपनी एक्टिविटी को प्लान किया is equal to result. Right action at the right time creates right results which is successful. कितना आसान है सक्सेसफुल बनना, हम पागलों की तरह घूम रहे हैं। चार नंबर, मैंने कहा कि this is a great phase. अभी हम चार नंबर की बुराई कर रहे हैं। बराक ओबामा चार नंबर है, फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ कलर। अपने जो फर्स्ट होम मिनिस्टर है इंडिया के, deputy prime minister of India 1947 में कौन थे बताओ?
President Rajendra Prasad
First prime minister of India या first home minister of India? Sardar Vallabh Bhai Patel, चार नंबर है। India first mathematician guru S Ramanujan, number चार। कितने बड़े इन्वेंटर्स होते हैं चार नंबर के लोग, क्योंकि दिमाग है। राहु के पास क्या था? दिमाग था। तो चार नंबर है आपके पास, दिमाग है, अपने दिमाग को डाउट मत करो, लेकिन एडिक्शंस पे कंट्रोल करो। ऐसी चीज जो आपके दिमाग के अगेंस्ट है, अल्कोहल आपको स्लो करती है, यस और नो?
करती है।
लाउड म्यूजिक आपको डिस्ट्रैक्ट करता है, यस और नो? फास्ट ड्राइविंग आपको डिस्ट्रैक्ट करती है, यस और नो? तो ये सब चीज़ों से दूर रहो। गैम्बलिंग डिस्ट्रैक्ट करती है, सब चीज़ों से दूर रहो। अब मन पे काबू कर लिया तो रिजल्ट आ गया चार नंबर पे। तो अब हम बात कर रहे हैं पांच नंबर की। तो डेट, मंथ और करंट ईयर का जो टोटल है वो पांच पे आ रहा है। तो क्या करना है, चढ़ जाओ, गो ऑल इन। अब मैं करूंगा नहीं तो यही मरूंगा। तो ऐसा एटीट्यूड होना चाहिए कि पांच number, if you are planning for a job change, apply. If you are opening a new business, करो, रिजल्ट आएगा। अभी आठ नंबर का फेज इस साल था, तीन साल पहले कैसा फेज था? 2020 का, 2019-20 का।
था।
मन में कुछ नए विचार आ रहे थे करने के, आए नए आइडियाज आए,
हाँ हाँ। फाउंडर अनफिल्टर्ड वही शुरू हुआ था।
वही शुरू हुआ था। तो पांच नंबर में आपको एनर्जी आएगी कि अब मैं कुछ कर सकता हूं, तो करो। बस एक ही चीज का ध्यान रखना, speed thrills but also kills. तो इतनी स्पीड में नहीं करना कि सब कुछ शुरू कर दिया और कंट्रोल किसी चीज पे है नहीं। एक एक चीज को करके कंप्लीट करते हुए चलो, राइट। घर लेना है, इससे ज्यादा बेस्ट टाइम कोई नहीं है। अक्सर लोग क्या कहते हैं कि हमने घर ले लिया, बड़ी गलती हो गई। तो पांच नंबर में अगर घर लोगे तो वो हमेशा आपके लिए लकी होता है। छह नंबर का फेज आ गया। अब पांच नंबर आपने शुरुआत तो कर ली, छह नंबर का फेज आ गया। अब चीज़ों को संभालो। एक सक्सेसफुल शादी कौन सी होती है? जिसमें चीज़ें संभाली जाती हैं। तो छः नंबर का फेज है, तो अपने खर्चे संभालो, अपने रिश्तों को संभालो, चाहे वो प्रोफेशनल है चाहे वो पर्सनल है। अगर कोई गलतफहमी है छः नंबर के फेज में तो बैठ के बात करो। अक्सर जब छः नंबर का फेज आता है तब छोटी मोटी बात जो है बहुत बड़ी बन जाती है। उस समय अगर बात को संभाल लिया तो रिश्ता बच जाएगा, बाद में सोच के कुछ होगा नहीं। तो छः नंबर का फेज है, चीज़ों को संभालना सीखो। डेट, मंथ, करंट ईयर को ऐड करा, छः आया, चीज़ों को संभाला। और छः नंबर के अंदर वर्क ऑन योर ग्रूमिंग। अगर कोई छः नंबर के अंदर है, उसने अपनी ग्रूमिंग पे काम किया तो उसको ज़िंदगी में कोई नहीं हरा सकता। अनिल कपूर की डेट ऑफ बर्थ छः तारीख है, आज भी कोई कहते हैं कि वो सिक्सटी प्लस है तो is working on his constantly appearance. Maximum Bollywood के अंदर छः नंबर के लोग ज़्यादा सक्सेसफुल हैं because they work on their experience appearance. ठीक, शुक्र वीनस सात नंबर का समय आ गया तो अब आइसोलेशन आ गई। अब आप सोच रहे हो मिड लाइफ क्राइसिस में आ गई कि क्या करना है, तो क्या करो, स्टार्ट सीकिंग सपोर्ट। जो अपने दोस्त हैं पुराने जिनको भूल गए हो, उनको फ़ोन मिलाओ, हाँ जी कैसे हो आप, उनसे बात करके आपको पुराने दिन याद आएंगे, पुरानी मेमोरीज रिफ्रेश होंगी। You will start to feel कि नहीं, life is not that bad, मैं अकेला नहीं हूँ। सात नंबर में अपने साथ लोग जोड़ो। सात नंबर का जब समय है तो कोई टेक्निकल चीज़ सीखो, उसका बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको। It will help you grow in life. जब अगला आठ नंबर आएगा तो जिन्होंने साथ में मेहनत की होती है उन्हीं को प्रमोशन मिलता है, उन्हीं को रिजल्ट मिलता है। अगला आठ नंबर है और आप सात नंबर में बैठे हो, अपने बिजनेस को ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दो, रिजल्ट मिलेगा। उस टाइम करने की कोशिश करो क्योंकि आठ आ चुका है, नहीं होगा। This is your planning stage. So seven are master planners. तो this is a master planning phase, but at the same time work on companionship. लोगों के साथ जुड़ो, दोस्तों के साथ जुड़ो स्पेसिफिकली। सात नंबर अगर अकेला है, उसका कोई दोस्त नहीं है, तो उसकी सबसे बड़ी वीकनेस है। सात नंबर अगर अकेला है, उसका कोई दोस्त नहीं है, तो उसकी सबसे बड़ी वीकनेस है। इसका मतलब कमी खुद में है। इस कमी को ढूंढो कि मेरा दोस्त क्यों नहीं है। तो सात नंबर का फेज चल रहा है तो पुराने दोस्तों के साथ रिश्ता निभाओ। आठ नंबर पे आ गए, अब ठहर जाओ, स्लो डाउन। अब जो भी चीज़ें फास्ट पेस पे हो रही हैं, कोई कहता है कि ये काम मुझे अभी करके दो, सर आधा घंटा लगेगा, काम करने बैठो, पहले गहरी सांस लो, कंट्रोल योर ब्रीदिंग। जब हम पैल्पिटेशंस में होते हैं, पैनिक अटैक में होता है, सबसे पहले क्या होता है, सांस तेज हो जाती है, घबराहट, ब्लड रेट फास्ट हो गया, बीपी बढ़ गया, गलतियां हो रही हैं, गलती पे गलती हो रही है। ठहर जाओ, समय लो। शायद अगर उस समय पे जब आपने देखा रन आउट हुआ, अगर एक रन ले लेते दो की जगह, तो शायद मैच जीत जाते। ठहर जाओ, लेकिन he did what he thought was best at that point of time. ठीक है, ऐसे ही हम भी सोचते हैं कि हम वही कर रहे हैं जो हमारे लिए बेस्ट है, but now that you know, या इस चीज़ को समझने की कोशिश कर रहे हो, आठ नंबर का टाइम है, डोंट हरी। कोई कहता नहीं यार तुम क्या कर रहे हो, खाली बैठे हुए हो, रिजल्ट तो आ नहीं रहा।
हम्म।
कहो कि जी मैं थोड़ा समय लेके काम करना चाहता हूँ, पेशेंस के साथ काम करना चाहता हूँ। आठ नंबर का जब समय आता है तो हेल्थ प्रॉब्लम बढ़ जाती हैं, कमर में दर्द, लोअर बैक पेन, सर में दर्द, सर्वाइकल, घुटनों में दर्द, ये सब चीज़ें ज़्यादा बॉदर करती है। ऐसा लगता है जैसे एक साल में उम्र पाँच साल बढ़ गई है। आठ नंबर का फेज आपका ऐसा लग रहा है,
हंस रहा हूँ तो।
सो लेथार्जी आ जाती है। ठीक है, तो हर चीज़ में डबल मेहनत लगती है, करना है, अंदर से जिद है, क्योंकि नंबर पाँच है, करना तो है, मास्टर है, लेकिन आठ नंबर का समय है तो मेहनत ज़्यादा लग रही है। जो चीज़ पहले एफर्टलेसली कर रहा था मैं, अब उसमें ज़्यादा मेहनत लग रही है, ठीक है। तो मेहनत करने के लिए तैयार रहो, आठ नंबर का फेज है, लेकिन ठहर जाओ, don't take risky positions. Job छोड़ दी, बॉस ने कुछ बोला, नौकरी हाथ में है नहीं, अब बैठे हुए हैं साल भर, अब हम जैसों के पास आ रहे हैं, एस्ट्रोलॉजर न्यूमरोलॉजिस्ट के पास कि कुछ कर दो, लोग अलग अलग तरीके बता रहे हैं कि ये कर लो वो कर लो, ऐसा हो जाएगा, नहीं लग रही, फ्रस्ट्रेशन और बढ़ रही है। बट इवेंचुअली करना क्या था वो आज पता चल रहा है कि नौकरी छोड़नी ही नहीं थी, ठीक है, जब तक दूसरी नहीं मिली थी। तो ऐसे बैलेंस करना है। नौ नंबर का फेज है, मस्ती करो, लाइफ जियो, जो मन चाहता है वो करो, मन को खुश करो, क्योंकि ये जो फेज है आपके मन का है, अंदर की आवाज़ सुनो, ये मत सोचो कि पैसा खर्च हो रहा है। स्पेंड, गॉड विल सेंड, इस मंत्र को याद करो। नौ नंबर का फेज है, दुनिया घूमो, जितनी जगह नहीं घूमोगे, जितने नए लोगों से मिलोगे, उतनी ज़्यादा फ्रेश एनर्जी आएगी। एक ठहरे हुए पानी में आठ नंबर ठहराव आ गया, अब ठहरे हुए पानी में जब हलचल होती है तो क्या होता है, गंदगी साफ हो जाती है। हलचल कैसे आएगी? नए एक्सपीरियंसेस से, राइट। नहीं जा सकते, बजट नहीं है, स्केड्यूल नहीं है, तो नौ नंबर में हलचल कैसे आएगी? स्पोर्ट्स खेलो, प्ले एनी स्पोर्ट्स। मैं समझता हूँ जिम्मेदारी होती है, नौकरी छोड़ के नहीं जा सकते कई लोग, क्या करोगे, खेल तो सकते हो, स्पोर्ट्स खेलो, बट वो गेम वाला नहीं, कैंडी क्रश नहीं, physical sports. Create new energy, जितनी नई एनर्जी, नई ऊर्जा क्रिएट करोगे उतना आपको फ्रेशनेस फील होगी, and you yourself will be able to control your life. फिर कहोगे आज के एक बार जिंदगी के पिछला साल अच्छा नहीं था, इस साल चीज़ें ठीक हो गई है, मज़ा आया।
अब जैसे मुझे मान लो कुछ स्पेसिफिक अच्छी चीज़ प्लान करनी है और मेरा आठ नंबर ही चल रहा है, तो अब वो मैं कैसे अच्छी चीज़ को प्लान कर सकता हूँ?
अब गुड क्वेश्चन,
पाँच नंबर लेके आना है, मुझे ये समझ में आ गया कि मुझे पाँच नंबर लेके आना है उस दिन पे, अब कैसे लेके आऊँ?
अब आठ नंबर है तो स्पीड स्लो हो गई, अब फास्टेस्ट प्लैनेट कौन सा है? मरकरी, पांच नंबर ही फास्टेस्ट है, राइट।
हाँ,
तो आठ और पाँच को मिला दिया तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। तो पहली चीज़ तो आठ नंबर का जब फेज चल रहा है, सबसे पहले अपना वजन कम करो, क्योंकि lighter the mass faster the speed, ठीक है। और दूसरा एक्सेलरेशन को बढ़ा दो, पाँच नंबर से बढ़ेगी। तो जिस भी दिन डेट पाँच चौदह तेईस है, उस दिन कोई इंपॉर्टेंट काम करो। आज की डेट है ट्वेंटी थ्री है, आज हम अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही अगर और अच्छा और अच्छा करना है तो कोई दिन वेडनेसडे है, उस दिन फाइव फोर्टीन ट्वेंटी थ्री है, वो और अच्छा होगा।
अब ये वेंसडे मंडे ट्यूसडे कैसे निकाला आपने?
अब वेडनेसडे का जो नंबर है वो बुध का होता है, मरकरी का होता है। तो Monday is moon, Tuesday is Mars.
Number number बता दो।
Number तो देखो सेवन होते हैं, नाइन होते हैं।
तो मंडे इज कौन सा नंबर?
मंडे का नंबर अगर डेट आ रही है दो ग्यारह बीस उनतीस टू तो अच्छा है। ट्यूसडे का दिन है और अगर डेट है नाइन एटीन ट्वेंटी सेवन की तो अच्छा है। वेडनेसडे है फाइव फोर्टीन ट्वेंटी थ्री है तो अच्छा है। Thursday three twelve twenty one thirty है तो अच्छा है, राइट। फ्राइडे है सिक्स फिफ्टीन ट्वेंटी फोर तो अच्छा है। सैटरडे एट सेवनटीन ट्वेंटी सिक्स है तो अच्छा है। संडे जो है one ten nineteen twenty eight है तो अच्छा है। लेकिन इसके अंदर भी ये आपको समझना ज़रूरी है कि लेट से कि मैं चार नंबर के फेज में चल रहा हूँ तो मैं सैटरडे आठ सत्रह छब्बीस चूज करूंगा कि नहीं करूंगा? राहु और शनि को मिलाऊंगा? नहीं मिलाऊंगा।
ये कैसा लॉजिक हुआ, ये भी थोड़ा समझाओ।
मैं क्लाउडेड जजमेंट में हूँ, नंबर फोर जो मैंने अभी समझाया कि मेरी जजमेंट सही नहीं है, और अगर मैं स्लो नंबर को चूज कर लूंगा तो मेरी लाइफ में और प्रॉब्लम आ जाएगी। अगर चार नंबर क्लाउडेड है तो आप किसको चूज करोगे? मैंने बताया था अभी।
भाई
नहीं, वो तो सैटर्न में चूज करोगे। मैंने कहा था अगर चार नंबर शैडो है तो लाइट को चूज करोगे। लाइट कौन सा नंबर है?
सन को, सन को, सन को।
सन को। तो one ten nineteen twenty eight को काम करना शुरू कर दो, चार नंबर है तो रिजल्ट बेटर हो जाएगा।
अब जैसे अभी आपने नंबर बताए और आ, सारे डेज बता दिए, अब लॉजिकली डे तो सात है और नंबर्स हमारे पास में नौ है, तो कौन से कौन से नंबर कहाँ कहाँ पे रिपीट होते हैं?
नंबर नहीं रिपीट हुए। आप देखो यही खूबसूरती है कि एक से इकतीस सारे नंबर कवर हो गए, कोई नंबर छूटा नहीं छूटा।
हाँ।
तो ये खूबसूरती है सात नंबर की। जब मैंने कहा था कंप्लीशन का नंबर है, नौ नंबर है, नौ ग्रह है, सात दिन है, लेकिन सब नंबर कवर हो गए।
तो मेरा क्वेश्चन ये है, लाइफ का थर्ड वाला नंबर चल रहा है जो फेज होता है, तो उसमें नया बिजनेस तो आपने कहा नहीं करना चाहिए, तो लेकिन अभी ऐसा कुछ है नहीं, तो हमें नया बिजनेस करना ही पड़ेगा, ऐसी अभी वो है सिचुएशन ऐसी बन रही है।
कौन सा फेज चल रहा है आपका?
थर्ड।
नंबर तीन चल रहा है। तो नंबर तीन में मैंने क्या कहा, लर्निंग पे फोकस करो, ठीक है। आपको लग रहा है आप रेडी हो, लेकिन आप रेडी नहीं हो, ठीक है। और क्या बोला मैंने तीन नंबर पे, विजिबिलिटी पे काम करो। आपको कौन जानता है, आपको क्या आता है, इन सबको नहीं पता है। तो आप ऐसा काम करो कि इन सबको बताओ आपके बारे में, तब आप रेडी हो।
लेकिन अगर अभी बिजनेस नहीं करेंगे तो लेकिन फोर फेज आ जाएगा नेक्स्ट ईयर, तो उसमें तो वैसे ही नहीं कर सकते।
अभी बिजनेस करो, अगला चार आ गया फिर
हाँ, तो वैसे ही बंद हो जाएगा।
नहीं, ऐसा बंद नहीं होता है। जब तीन है और स्किल पे काम कर लिया, विजिबिलिटी पे काम कर लिया, तो चार नंबर क्या है, स्लोनेस आई, बट मैंने तीन में इतने लोग इकट्ठे कर लिए अपने पीछे, मैंने इतनी विजिबिलिटी बना ली कि जब भी छोटा सा फेस चार का आया ना तो मुझे फर्क नहीं पड़ा। तीन नंबर पे कोशिश करो, अगर आज से आपको पता है तीन नंबर है और इस साल के कितने महीने बचे हैं, दो तीन महीने बचे हैं, तो इस दो तीन महीने में मेरे को सबसे ज़्यादा लोग कैसे जानेंगे?
तो
शर्माना नहीं है, जहाँ मौका मिले वहाँ अपना प्रचार करो, ठीक है। बिजनेस करना है, प्रचार नहीं तो व्यापार नहीं। तो तीन number, focus on visibility, knowledge, right skill set, कि हमें लगता है हम रेडी हैं, ठीक है। और जब चार नंबर आए तो इसका मतलब ये नहीं कि काम नहीं होगा। चार नंबर ये है, इसका मतलब काम होगा पर एडिक्शन से दूर रहना है। चार नंबर मैंने कहा बराक ओबामा का है, श्री श्री रविशंकर का है, सनी लियोनी का है, ये सब बहुत सक्सेसफुल लोग हैं। But at the same time चार नंबर जब विराट कोहली का था, उसने ये नहीं क्रिकेट नहीं छोड़ दिया, उसने कैप्टनसी छोड़ी। क्यों छोड़ी? Because he needed more time to get ready. Practice करी, वेट कम किया, यो यो में आगे नंबर आए, पांच नंबर आए, तब परफॉर्म कर दिया। तो बिजनेस कभी ये नहीं कहता कि छः महीने में रिजल्ट दूंगा, एक साल में रिजल्ट दूंगा। तो अगला साल जो है ट्रेनिंग का है, प्रैक्टिस का है, और ये वाला साल जो है विजिबिलिटी का है।
उसके नेक्स्ट जब फाइव ईयर आएगा, फाइव नंबर आएगा, तब हम कर सकते हैं उस चीज़ को।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तब कर नहीं सकते, करना आज ही है, लेकिन तब वो ग्रो करेगा। So you need to know. अब किसान है वो देखो कितनी प्लानिंग के साथ चलता है, उसको पता है मेरे को आज मौसम खराब है, मुझे आज सीड्स नहीं बोने हैं, वो क्या करता है, वेट करता है कि मौसम साफ हो तो मैं बीज बोऊंगा तो फसल होगी। वैसे ही आपको भी जब आप व्यापार करना चाहते हो, you should know what to do, when to do and how to do. ये क्लैरिटी आ गई लाइफ में तो बिजनेस में कोई फेल नहीं हो सकता। ठीक है, जो दूसरे कर रहे हैं वो नहीं देखो, व्हाट, व्हेन, हाउ, ये तीन क्वेश्चंस का जवाब जब अपने पास हो तब सोचो कि मैं रेडी हूँ।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अ, मतलब जैसे डेट ऑफ बर्थ है ना, वो किसी को पता ही नहीं है सही एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ क्या है। जैसे मेरी अभी डॉक्यूमेंट में है वन फेब नाइनटीन नाइन्टी नाइन और एक्चुअल क्या है वो मेरे को पता ही नहीं है।
हाँ, अब देखो जब एक्चुअल डेटा नहीं होता तो रिजल्ट ठीक नहीं आता। ठीक है, अब बेस्ट क्या कर सकते हैं, second best in terms of numerology is कि जो डेट पेपर पे है उसके हिसाब से अपना जो नाम है वो सेट कर लो। अब Numerology में नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
या फिर वो डेट मतलब अ, मिल सकती है तो ढूंढ सकते हैं ना।
आप ढूंढो, अगर मिलती है तो बहुत अच्छी बात है, because right data is equal to right result. तो सेकंड बेस्ट चीज़ क्या कर सकते हो कि जो डेट है उसके हिसाब से अपना नाम सेट कर लो। जो हम देखते हैं ना स्पेलिंग्स थोड़ी बहुत आगे पीछे होती हैं, ऑल्टर होती हैं, इट्स बिकॉज कि Numerology में नाम का भी बहुत इंपॉर्टेंस है। तो ये कर सकते हो आप, बट अगर सही डेट नहीं है तो अपने टाइम साइकिल्स को पहचानना, जो हमने अभी बात करी है, वो बहुत मुश्किल है। तो हंड्रेड परसेंट यूज़ नहीं कर पाओगे आप विदाउट द राइट डेट।
ठीक है, और नाम से निकालते कैसे, कैलकुलेट कैसे करते हैं?
हाँ, नाम का देखो एक शाल्डियन कैलकुलेशन है। ठीक है, शाल्डियन आज से चार हज़ार साल पहले एक ट्राइब थी। उन्होंने कहा कि हर चीज़ नंबर में है, डिस्टेंस नंबर में है, वेट नंबर में है, परसेंटेज नंबर में है, ज्योमेट्री नंबर में है, सिर्फ भाषा एक ऐसी चीज़ है जिसका कोई नंबर नहीं है। ठीक है, तो उन्होंने क्या करा कि आठ अल्फ़ाबेट्स बनाए लोगोग्राफिक लैंग्वेज में। जैसे आज मैंड्रिन लैंग्वेज होती है ना, line and drawings, Chinese language, तो वैसे उन्होंने आठ अल्फ़ाबेट्स बनाए और उनको आठ नंबर दिए। नौ नंबर जब वो काउंट करने की कोशिश कर रहे थे, तो जैसे वे बिफोर आर्यभट्टा है ना, तो नौ नंबर को जब वो काउंट करने की कोशिश कर रहे थे तो जो भी नंबर जोड़ते थे, चार प्लस नौ तेरह, वापस चार बन गया। तो उन्होंने कहा ये बड़ा मैजिकल नंबर है, डिवाइन नंबर है, ये हम राजा के लिए छोड़ देते हैं। आठ नंबर के अल्फ़ाबेट्स बना के हम लैंग्वेज को काउंट करना शुरू करते हैं। तो उसके बेसिस पे उन्होंने सर्टन कैलकुलेशंस बनाई, वो ट्रांसक्रिप्ट गई पर्शिया, अरेबिक लैंग्वेज में ट्रांसलेट हुई। वहाँ से जब अलेक्जेंडर ने इंडिया को इन्वेड करने की कोशिश करी तो इंडिया में आई, यहाँ पे अंक ज्योतिष ऑलरेडी था, यहाँ पे Vastu ऑलरेडी था, यहाँ पे हमारी Astrology ज्योतिष ऑलरेडी था, right, we knew about nine planets. तो यहाँ पे उन्होंने इस चीज़ को जब स्टडी करा तो उन्होंने कहा हाँ भाषा का कैलकुलेशन ये सही है। इंडिया में क्या लिमिटेशन थी कि हमारे हर मील के बाद भाषा चेंज होती थी, हर थोड़े मील के बाद भाषा चेंज होती थी, मल्टीपल लैंग्वेजेस थी। तो यहाँ पे उन्होंने कहा ये तो हम थ्योरी अडेप्ट नहीं कर सकते। इन द नाइनटीन सेंचुरी ब्रिटिशर्स को जब इस चीज़ के बारे में पता चला तो उन्होंने कहा कि हाँ ये ठीक है। तो then in 1905 world numerology का जन्म हुआ कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है यूनिवर्सल लैंग्वेज बन गई। इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स कितने हैं? टू प्लस सिक्स एट। शाल्डियन ने कितने निकाले थे चार हज़ार साल पहले?
हाँ।
आठ। ठीक है, तो उन्होंने कहा ये कैलकुलेशन ठीक है, इसको यूनिवर्सली अडेप्ट करो। तो हम अब देखते हैं with use of numerology over the last hundred hundred twenty years कि अगर आपका स्पेलिंग जो है नाम की आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से ठीक है तो रिजल्ट आता है। At the end of the day alphabets is what we see. तो फिर यहीं से कॉन्सेप्ट आया लकी नंबर्स का, यूसेज का, अलग अलग चीज़ों का। ठीक है, आजकल हम देख रहे हैं लकी मोबाइल नंबर, बीस साल पहले नहीं थे मोबाइल, तो ये नहीं था किसी की किस्मत नहीं थी, but it is about perception कि जब हम सर्टेन नंबर्स को देखते हैं तो हमें कैसा फील होता है। बिजनेस है, उसने बोर्ड पे क्या नंबर डिस्प्ले किया है कि लोग इस नंबर पे कॉल करेंगे कि नहीं करेंगे। मैंने रिज्यूमे पे जो नंबर डाला है वो कैसा है, will I get call और नॉट कॉल, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। Perception, personality is perception, right. तो ये जो ह्यूमन बिहेवियर है, numerology is study of perception. तो अगर डेट ऑफ बर्थ नहीं है सही तो आपके क्वेश्चन का जवाब देने के लिए कि मुश्किल है सही चीज़ निकालना, लेकिन the second best thing is कि जो कागज़ पे है उसके साथ की चीज़ें बैलेंस कर लो, ये सेकंड बेस्ट चीज़ है। Not the best thing, I don't advocate this कि इसी का यूज़ करो। पहली चीज़ तो है कि अपने आप को समझो, लेकिन अब जब सही डेटा नहीं है तो क्या करें। सेकंड बेस्ट चीज़ है on the papers get everything right. Date of birth जो है उसके साथ का नाम ले लो, उसके साथ का नंबर और बाकी सब चीज़ें ले लो।
मेरा वन वाला फेस चल रहा है इन टर्म्स ऑफ अगर ये वाला ईयर देखा जाए डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से, तो मेरे लिए बेसिकली क्या, हाँ।
ओवर थिंकिंग करते हो कि नहीं करते हो? अकेलापन महसूस होता है कि नहीं होता है? होता है। नया करने का मन करता है कि नहीं करता? लीडर बनूंगा, ठीक है, लेकिन समझ नहीं आता कि पॉइंट ए से पॉइंट बी कैसे जाऊँ।
हाँ वो तो है। कंफ्यूजन।
होता है, कंफ्यूजन होती है। कोई मुझे बता दे कि ये कर लूँ तो पहाड़ भी चढ़ जाऊंगा, अकेले में सोचता रहता हूँ करूँ ना करूँ, होता है। एक नंबर क्या कहता है, क्या बताया था मैंने?
सूर्य।
ट्यूसडे को स्पिरिचुअल बुक्स पढ़नी है, ठीक है, रिलीजियस प्लेस पे जाना है। और क्या कहा था? मेंटोरशिप, कि गुरु बना लो किसी को, ईगो छोड़ दो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अप्लाई करो लाइफ के अंदर। और स्टेशनरी होता है, ठहराव का नंबर होता है, तो मूवमेंट लेके आओ लाइफ के अंदर, ठीक है। घर पे नहीं बैठना, बेड पे बैठ के काम नहीं करना, बेड पे बैठ के खाना नहीं खाना, घर पे रहना ही नहीं है, रादर घर से बाहर चले जाओ, बाहर बैठ के काम करो। अभी घर पे रहते हो? हाँ, बेड पे बैठ के काम भी कर लेते हो, खाना कर लेते हो, है ना? तो ये प्रॉब्लम है। अब देखो नंबर कैसे बताते हैं कि एक इंसान सोच कैसे रहा है और क्या कर रहा है अपने जीवन में।
जैसे Numerology मंथ पे भी इफेक्ट करता है, जैसे जनवरी वन है तो किसी का जनवरी सही पूरा सही जाएगा कि ऐसा भी है?
गुड क्वेश्चन। अभी जब हमने काउंट किया ईयर्स के बारे में तो हमने डेट और मंथ को भी काउंट किया, ठीक है। फिर हमने करंट ईयर को, जिस साल की हम कैलकुलेशन कर रहे हैं उस साल को काउंट किया। तो मंथ का बहुत इंपॉर्टेंस है, पूरी डेट का रादर बहुत इंपॉर्टेंस है। अभी तो चलो हमने एक शॉर्ट में समझा कि बर्थ नंबर क्या है और आपका करंट ईयर कौन सा है। लेकिन ऐसे 72 डिफरेंट कॉम्बिनेशन है जिसमें आप एक इंसान का चार्ट देखते हो तो आपको समझ आता है कि वो व्यक्ति क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो मंथ की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है।
Uh, मेरे क्वेश्चंस है स्पेशली नंबर नाइन, एटीन और ट्वेंटी सेवन अराउंड, लाइक कहते हैं कि बेसिकली मंगल होता है, मांगलिक होता है। सो इज इट यूनिवर्सल कि कोई भी होगा तो मांगलिक ही होगा?
Number 9, 18, 27 definitely is governed by Mars, ठीक है, और मांगलिक नहीं है। अगर अलाउ करो, मांगलिक की बेसिकली थ्योरी क्या कहती है, मांगलिक was someone who was very influenced by Mars. Now Mars को जो समझाया गया है वो समझाया गया है एज अ फाइटर, ठीक है, एज अ सेनापति जो लड़ जाएगा, मर जाएगा, लेकिन अपने जो प्रिय लोग हैं उनको प्रोटेक्ट करेगा। तो जब मांगलिक वर्ड था तो इसलिए था कि हो सकता है इसका गुस्सा तेज़ है, हो सकता है इसकी एनर्जी ज़्यादा है। कई बार होता था कि आप मंगल से गवर्न तो आपकी सेक्सुअल एनर्जी ज़्यादा होती थी। अब ये सोचा कि शायद मांगलिक और मांगलिक आपस में रहेंगे तो दोनों की इंटेंसिटी मैच होगी। अगर बेचारा कोई बहुत ठंडा आदमी है और एकदम मांगलिक है तो दोनों की बनेगी नहीं, right. This was the only basic concept. That's why I say that in relationship there are two important things, commitment and compatibility. जहाँ पे कमिटमेंट है वहाँ पे सब चीज़ों के साथ आप रिश्ता निभा सकते हो। तो 9, 18, 27 is governed by Mars. तभी कहते हैं कि ये मोक्ष का नंबर है कि ये लड़ जाते हैं, मर जाते हैं, लेकिन जो सही होता है वही करते हैं। बुरा कभी किसी के साथ मत करो, हमेशा अच्छा करो। रिजल्ट नहीं मिलता है मैं जानता हूँ, माई सेल्फ आई एम 27, लेकिन अगर अच्छा करते रहोगे तो ऐसा रिजल्ट मिलेगा कि जो सोचा भी नहीं होगा। Priyanka Chopra is number 18, Bollywood से हॉलीवुड पहुंच गई। सलमान खान 27, तो फ्लॉप हो गए, वापस आ गए। तो वैसे ही टाइगर जिंदा है अभी, 9, 18, 27 है सब।
सर मेरा नंबर अभी तीन चल रहा है और मैं नई चीज़ें सीखनी भी शुरू करी है इसमें, लेकिन अभी रिजल्ट्स का वेट कर रहा हूँ, अभी रिजल्ट्स उतने मिले नहीं है, तो फिर क्या करें। और चार आने वाला है दो महीने बाद ही।
तो अब देखो आप यहाँ पे अभी जितने हमने लोगों से बात करी, 2 का नंबर 3 और 1 का 1। So everybody is curious to learn. देख रहे हो, एक नंबर मुझे कुछ नया शुरू करना है, 3 नंबर मुझे कुछ और सीखना है, तो वही लोग आए हुए हैं, राइट। तो 3 नंबर का अगर फेस चल रहा है तो जैसे मैंने कहा कि सीखो और विजिबिलिटी पे काम करो। कितने लोग आपको जानते हैं वो इंपॉर्टेंट है। आप कितनों का कंटेंट देख रहे हो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको कौन देख रहा है वो इंपॉर्टेंट है। सो मेक श्योर विजिबिलिटी पे काम करो। 4 नंबर आने वाला है तो 4 नंबर अच्छा फेज है अगर आपके पास एडिक्शन नहीं है तो। अल्कोहल छोड़ दो, फास्ट ड्राइविंग छोड़ दो, एडिक्शन छोड़ दो और सिर्फ लाइट पे काम करो। सुबह जल्दी उठो, जल्दी उठ के इंपॉर्टेंट काम करो। 4 नंबर में रिजल्ट आता है provided you don't have addictions. मैं बार बार एक ही बात को रिपीट कर रहा हूँ कि 4 नंबर 8 नंबर बुरा नहीं है, हमारे कर्म हमारे एक्शंस उसको बुरा बनाते हैं।
मेरा क्वेश्चन ये है, आजकल के जो गुरुज आ गए हैं, स्पिरिचुअल गुरुज आ गए हैं, मास्टर्स आ गए हैं, वो कहते हैं आ, इन चीज़ों से इफेक्ट नहीं करता, like numerology, astrology, it doesn't affect because वचन, श्राप, इन सबसे Numerology भी आ, बदल सकती है लोगों की, मतलब जो भविष्य है वो बदल सकता है। तो आपका इस पर क्या पर्सपेक्टिव है।
बदलाव हो सकता है जो हो, भविष्य क्या है जो आप बनाते हो, right? Karma is equal to destiny. मैंने चार चीजें बताई थी, गर्भ संस्कार, परिवार, एजुकेशन और आपके कर्म, एक्शन।
एंड
तो जब इन सब चीज़ों को आप करते हो तो ही आपकी किस्मत बनती है। तो जो स्पिरिचुअल गुरुज हैं वो भी ये कहते हैं कि आप पांच, पांच तत्वों पे ध्यान दो, भूमि, गगन, वायु, अग्नि, नीर, भगवान को समर्पित हो जाओ, सब चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। Numerology भी तो यही कह रही है, बट Numerology आपको एक मॉडर्न डे के हिसाब से, क्योंकि हमने रहना है मटीरियल वर्ल्ड में, हमारे जो बैंक अकाउंट है वो numbers हैं, जिस दिन पे हम काम कर रहे हैं वो डेट है, जिस पे हमें कोई फ़ोन मिला रहा है वो नंबर है, हमारा जो नाम है वो भी नंबर है, जैसे मैंने अभी समझाया। तो when everything is governed by number, तो numerology is just a simple way of understanding कि इन्हीं फाइव एलिमेंट्स को और फाइन ट्यून लाइफ में करके कैसे हमें अपने माइंड को सही जगह पे अप्लाई करना है। ठीक है, at the end of the day crux is God is one, universe is supreme and there are just five elements and we are all made of it. जो भी रेमेडी अंदर की है वो असल है, जो भी बाहर की है वो प्लेसिबोज है। प्लेसिबो का मतलब समझते हो?
मीठी गोली।
मीठी गोली। ठीक है, किसी को कुछ कह दिया करने के लिए, उसने कहा कि हाँ अब मेरा काम हो जाएगा, तो इसके ऊपर हमें लॉजिक से ड्रिवन रहना है। ठीक है, कई लोग कुछ करते हैं, उनका कुछ जा नहीं रहा, तो दे से दैट हाँ ठीक है हम कर लेते हैं, but don't pin your hope कि मैं यही करूंगा तो मुझे रिजल्ट मिलेगा। रिजल्ट आपको कर्मों का मिलेगा। ये कर रहे हो ठीक है, किसी ने कहा, किसी की मान्यता है, वो उसने कर लिया। किसी ने कहा आलू मिट्टी में जाके दबा दो, अंधेरे में कोई ना देखे, रिजल्ट आ जाएगा, कर लिया, I don't mind, but don't pin your hope on that कि उम्मीद कि मैंने ये किया तो ही मेरा काम होगा। इंसान खत्म कब होता है? जब उसकी उम्मीद खत्म हो जाती है। तो होप नहीं हारनी है, और स्पेसिफिकली उन लोगों के साथ तो बिल्कुल नहीं हारनी है जो कुछ भी कह रहे हैं। तो अपने आप से अपने डिसीजंस लो, नंबर को समझो and be your own master.
तो इसी में मुझे एक चीज़ ऐड ऑन करनी है, जैसे कि Numerology में कुछ टाइम ऐसे आए जो हमारे बैड फेजेस है, और मतलब अकॉर्डिंग टू द ईयर्स भी, अकॉर्डिंग टू द टाइम पीरियड चल रहा है, दोनों से बैड है। बट अगर वो अगर उसके पास बिलीव है और वो राइट काम करता है और राइट हो जाता है, तो पर्सपेक्टिव मतलब कि पॉसिबिलिटीज है on karma, karma is more important than numerology.
Numerology यही तो कह रही है कि कर्म कैसे करना है।
बट वो तो पर्सपेक्टिव देने कि इस डेट पे ये काम करना है।
अगर तू ध्यान से समझे, जो मुझे समझ में आया, ये जितनी भी चीज़ें हैं, मतलब Numerology की बात करके चले, ये अगर आपका पाँच नंबर चल रहा है तो ये चीज़ करनी है, ये चीज़ नहीं करनी, ये कर्म ही तो बताया है।
हाँ, तो कर्म इज प्रधान, but karma in the right direction also ना। अब एक इंसान है, उसको पता है रास्ता इस तरफ है, वो जिद में इधर खोदी जा रहा है, रास्ता बना हुआ है, तो अब वो तो कर्म कर रहा है, अब वो बेवकूफ़ है या इंटेलिजेंट है? तो जब आपके पास एक सिस्टम है to identify what to do, when to do, how to do, आप वो कह रहे हो हम नहीं मानते इसको, मत मानो, कोई बात नहीं, लेकिन डोंट बी एरोगेंट इनफ कि है ना कि जो मैं कर रहा हूँ वही सही है, क्योंकि चार और आठ यही करवाता है आपसे।
Got it, got the concept.
कि जो मैं हूँ वही सही है, तो ये नहीं करना है।
तो सबसे पहले थैंक यू टाइम देने के लिए और सबके क्वेश्चन इतने अच्छे तरीके से आंसर करने के लिए। मुझे भी पर्सनल लेवल पे बहुत सारी चीज़ें समझ में आई है। इसी के साथ हमारी आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शब खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। डिस्क्रिप्शन में हमने इनके लिंक्स दे दिए हैं, अगर आप डायरेक्टली इनसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आप वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
Thank you for.